वह खिड़की के पास पहुंचा। उसने खिड़की खोली और उस पर चढ़कर खिड़की से बाहर निकल गया। बाहर बालकनी थी। उसने बालकनी से छलांग लगाए और धम से लॉन में कूद गया। उसके बाद उठ न सका। उस रात राजगढ़ में पचास इंसान कंकाल में तब्दील होकर मर गए थे। बहुत से घरों में हाहाकार मचा हुआ था। बहुत से घरों के लोग सड़कों पर आकर चीख पुकार मचा रहे थे। जिसने भी यह खबर सुनी वही सड़क पर आ गया। सब अपने अपने करीबियों, जिनकी मौत का समाचार मिला था, उस तरफ दौड़ पड़े। प्रशासन में हड़कंप मचा हुआ था। पुलिस का गश्ती दल सड़कों पर आ गया था कि शहर में कहीं अराजकता न फैल जाए। एक रात में ही इतने सारे इंसान कंकाल में तब्दील हो गए थे। जांच पड़ताल से यह बात सामने आई थी कि उन सबको कुत्तों ने काटा था। सभी कंकालों को पुलिस ने अपनी कस्टडी में ले लिया और पोस्टमार्टम के लिए रवाना कर दिया, लेकिन पोस्टमार्टम तो तब होता जब कोई बॉडी होती। कंकाल का क्या पोस्टमार्टम होता? मौत का कारण तो साफ था। शहर के नामी डॉक्टर बनर्जी ने भी उन्हें चेक किया और अपनी रिपोर्ट में लिखा कि यह एक भयानक महामारी है जो कुत्तों से फैल रही है। कुत्तों में ब्लैक बंग के लक्षण पहले भी पाए गए थे। ऐसी घटनाएं पहले भी शहर भर में हुई थी। डॉक्टर आदित्य ने उनमें से कुछ का इलाज करके बचा लिया था, जबकि दो पेशेंट पहले भी कंकाल बनकर मर चुके थे। इस बार यह हमला तेज था। अब सवाल यह था कि रात के समय इतने सारे कुत्ते कैसे संगठित होकर हमलावर हो गए। उन्होंने पूरी रात सड़कों पर गदर काटा था। वह कुत्ते किसी गिरोह की शक्ल में एक साथ मिलकर हमलावर हुए थे। उनका पहला हमला एक विवाह समारोह पर हुआ था। इसी तरह का हमला सिनेमा हॉल के निकासी गेट पर हुआ। ऐसा लगता था जैसे वह ट्रेंड कुत्ते हो और उन्हें कोई कमांड कर रहा हो। प्रशासन ने सबसे पहला काम यह किया कि शहर के सभी आवारा कुत्तों की धरपकड़ शुरू कर दी। उनमें से अधिकांश को तो मौत के घाट उतार दिया गया था। शहर में जितने भी पालतू कुत्ते थे उनसे कहा गया कि वह तुरंत अपने कुत्तों को रेबीज का इंजेक्शन लगवा दें। रेबीज के इंजेक्शन से इस समस्या का निदान नहीं होगा। उच्च स्तर की मीटिंग में डॉक्टर बनर्जी ने अपना तर्क रखा, इनके काटने पर भी ब्लैक बंग हो सकता है, तो फिर क्या शहर के सभी कुत्तों को मार देना चाहिए? पुलिस कमिश्नर ने सवाल किया, ऐसे तो मेरे घर में भी दो कुत्ते हैं, दोनों मेल फीमेल लेवरा हैं और बहुत से लोगों के पास में बड़े महंगे महंगे कुत्ते हैं। उन्हें कोई भी मारने की इजाजत नहीं देगा। यह गैरकानूनी होगा। हम पालतू कुत्तों को इंजेक्शन तो लगा सकते हैं परंतु उन्हें मार नहीं सकते। अलबत्ता आवारा कुत्तों को मारने में कोई प्रॉब्लम नहीं है। चार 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 चार। सर, रेबीज का इंजेक्शन तो उन लोगों ने अपने पालतू कुत्तों को जरूर लगाया होगा।
न भी लगाया हो तो लगा लेंगे। एक डॉक्टर ने कहा, लेकिन डॉक्टर बैनर्जी तो कुछ और ही बात कर रहे हैं। हाँ, आप क्या कह रहे थे? कमिश्नर ने डॉक्टर बैनर्जी से पूछा। इसका केवल एक ही इलाज है, रेबीज पॉइंट फोर, और यह इंजेक्शन दुनिया में एक ही डॉक्टर के पास है। इंजेक्शन भी उसने अपनी लैब में बनाया है। कौन है वह? डॉक्टर आदित्य। लेकिन डॉक्टर आदित्य तो पिछले कई दिनों से लापता है। इस बार एस पी बोला, हमारा डिपार्टमेंट पहले से ही उनको तलाश कर रहा है। उसका आई ओ कौन है? कमिश्नर ने पूछा। सुबह गोल कुआँ थाने का एक इंस्पेक्टर है, उसका नाम राजन वर्मा है। वर्मा को फोन लगाए और मालूम कीजिए कि डॉक्टर आदित्य वाले केस में उसने क्या जांच की। उसका नंबर तो मेरे पास नहीं है, लेकिन मैं एस एच ओ से मालूम करवाता हूँ। एस पी अपने मोबाइल फोन पर नंबर सर्च करने लगा। Are you sure doctor Banerjee की यह वही बीमारी है? कमिश्नर ने बैनर्जी से सवाल किया। हंड्रेड परसेंट श्योर सर, इस किस्म के केस मेरे हॉस्पिटल में भी आए थे। डॉक्टर आदित्य ने ही उनका इलाज किया था। पर इस बीमारी का नाम ब्लैक बंग क्यों है? अरे सर, यह नाम हमने नहीं रखा। कुछ और शहरों में भी इस तरह के केस हुए हैं। इस बीमारी में इंसान का गोश्त गलने लगता है, लेकिन ऐसा भी नहीं होता जैसा इस बार देखने को मिल रहा है। बीमारी का पहला सिम्टम्स आने के 10-12 दिन बाद मांस गलना शुरू होता है और अगर एक बार मांस गलने लगता है तो उसका इन्फेक्शन पूरी बॉडी में होने लगता है। उसके बाद मरीज को बचाना नामुमकिन हो जाता है। उसकी बॉडी सड़ जाती है। ऐसे मरीज को चिता में भी नहीं जलाया जाता। उसके कंकाल को जमीन में गाड़ दिया जाता है। आग में जलाने से उसके विषाणु हवा में फैल सकते हैं और सांसों के जरिए किसी की बॉडी में इंटर हो सकते हैं। सवाल यह है कि सिर्फ 24 घंटे में यह कंकाल में कैसे तब्दील हो गए। यह बहुत बड़ी रिसर्च का विषय है। अगर ऐसा हुआ तो बहुत बड़ी तबाही मच जाएगी। एस पी तब तक एस एच ओ से बात कर चुका था। सर, जो ऑफिसर डॉक्टर आदित्य के केस की तफ्तीश कर रहा था वह लापता हो गया है। उसकी कोई खबर नहीं है, न ही उसका फोन काम कर रहा है। What? Commissioner चौंक पड़ा। उसके बाद कॉन्फ्रेंस रूम में गहरी खामोशी छा गई। पूरे राजगढ़ में कुत्ता सफाई अभियान चल रहा था। राजगढ़ इस वक्त नेशनल न्यूज का सेंटर बना हुआ था। बहुत से रिपोर्टर वहां जगह जगह कवरेज कर रहे थे। तब तक तीन और इंसानों के लापता होने की रिपोर्ट दर्ज हो गई थी। वह तीनों एक ट्रेन से राजगढ़ के लिए रवाना हुए थे। पुलिस बड़ी मुस्तैदी से जांच कर रही थी। पुलिस कमिश्नर पूरे केस की मॉनिटरिंग स्वयं कर रहा था। ऊपर से भी खासा दबाव पड़ रहा था। डी एम को भी अलर्ट मोड में रखा गया था। शहर से आवारा कुत्तों का तो पूरी तरह सफाया हो गया था। वैसे भी लोगों ने रात को घरों से निकलना बंद कर दिया था।
सातवें दिन राजगढ़ रेलवे स्टेशन पर रात के 11 बजे आखिरी ट्रेन आकर रुकती थी। उसके बाद सुबह पाँच बजे से पहले कोई ट्रेन वहां न तो आती थी, न जाती थी। उस रात 11 बजे बजे वाली ट्रेन लगभग से 11 बजे स्टेशन पर पहुंची। स्टेशन में स्टेशन मास्टर के अतिरिक्त बुकिंग विंडो का क्लर्क, दो लाइनमैन, दो जीआरपी के जवान ड्यूटी पर रहते थे। रात के समय दो पुलिस वालों की वहां रात भर की ड्यूटी होती थी, जो 11 बजे बजे ड्यूटी पर पहुंच जाते थे। यह दोनों सिपाही बिना किसी हथियार के मात्र डंडे लेकर वहां घूमते रहते थे। तीन कुली वही माल गोदाम में सो जाते थे। रेलवे क्वार्टर थोड़ा फासले पर बने हुए थे, जहां स्टेशन का स्टाफ परिवार सहित रहता था। खोमचे और स्टॉल वाले अपना काम समेटकर घर को चले जाते थे। जिस समय ट्रेन प्लेटफॉर्म नंबर एक पर आकर लगी, उसी समय पटरियों से दौड़ते हुए कुछ कुत्ते पीछे पीछे प्लेटफॉर्म पर आ गए और ट्रेन से उतरने वाले यात्रियों पर झपट पड़े। कुत्तों की संख्या लगभग एक दर्जन थी। राजगढ़ में चून की कुत्तों का खौफ पहले से था, इसलिए प्लेटफॉर्म पर भगदड़ मच गई। यहाँ तक कि कुत्तों के डर से रेलवे स्टेशन का स्टाफ भी काम छोड़ छोड़कर भागने लगा। सबसे पहले कुत्तों ने उन दोनों कांस्टेबल पर हमला किया, जो डंडा फटकारते हुए उन्हें भगाने की कोशिश कर रहे थे। वे कुत्ते यात्रियों पर हमलावर हो गए और चीख पुकार मच गई। स्टेशन के बाहर जो रिक्शा चालक सवारी ले जाने के लिए खड़े थे, सब भाग खड़े हुए। कुत्ते स्टेशन के गेट से बाहर तक आ गए थे। दो कुत्तों ने दो रिक्शे वाले पर छलांग लगा दी और उनके चेहरे नोच डाले। फिर दोनों कुत्ते रात को खुले एक रेस्टोरेंट में घुस गए, जहां उस वक्त भी कुछ लोग खाना खा रहे थे। कुत्ते छलांग मारकर खाने की मेज पर चढ़ गए। उन्होंने मेजें उलट दी। रेस्टोरेंट में जितने भी लोग थे वह सब खाना पीना छोड़कर उठ उठकर भागे। उनमें से कुछ को कुत्तों ने काट खाया। तब तक किसी ने पुलिस कंट्रोल रूम को फोन कर दिया। कुत्ते स्टेशन के अंदर बाहर कोहराम मचाए हुए थे। कुछ यात्री तो अपना सामान फेंक वापस ट्रेन में ही चढ़ गए थे। उनमें से दो को कुत्तों ने टांग पकड़कर वापस प्लेटफॉर्म में खींच लिया था। कुछ यात्री रेलवे की इमारत में घुस गए थे। उन्होंने जल्दी से दरवाजे बंद कर लिए थे, लेकिन जो खुले में थे उन पर कुत्ते कहर बनकर टूट पड़े। उनका यह हमला आधे घंटे तक जारी रहा। उसके बाद कुत्ते रेलवे लाइन पर र दौड़ते हुए भागकर अंधकार में विलीन विलीन हो गए। कुत्तों ने जितनों को काटा था उन सबको पुलिस फोर्स ने एक जगह रोक लिया। स्टेशन के बाहर फोर्स की दो गाड़ियां आ गई थी। उनमें से शस्त्रधारी पुलिस बल नीचे उतर आया था। चार जवान लाठियां फटकारते हुए स्टेशन के प्लेटफॉर्म की तरफ भागे, लेकिन तब तक कुत्ते फरार हो चुके थे। जितने लोगों को कुत्तों ने काटा था उन्हें एक जगह एकत्रित किया गया, फिर उन्हें एक बस में बिठाकर मेडिकल हॉस्पिटल रवाना कर दिया गया। यह कुल मिलाकर बत्तीस लोग थे जिन्हें हॉस्पिटल में तुरंत ही रेबीज का इंजेक्शन दिया गया और फिर उन्हें उनके घरों तक पहुंचा दिया गया।
रात के रेलवे स्टेशन पर हमला करने वाले कुत्ते वहाँ से निकलकर शादी के एक और मंडप में हमलावर हुए थे, जहाँ उन्होंने आठ लोगों को काट खाया था और फिर चंपत हो गए थे। रात भर उन्हें विभिन्न सड़कों पर देखा गया था। कुछ राहगीर भी उनके शिकार हो गए थे। यह सभी कुत्ते कद्दावर थे और थे और बेहद खूंखार फुर्तीले थे। वह एक गैंग की शक्ल में हमला करते थे। हालाँकि शहर में पुलिस की गश्त जारी थी, लेकिन एक भी कुत्ता पुलिस के हत्थे नहीं चढ़ा। उससे ठीक चार दिन बाद पुलिस के दो वाहनों पर इन्हीं कुत्तों ने हमला कर दिया। इस बार उनकी संख्या भी दोगुनी हो गई थी और इनके हमले में इस बार एक नई बात सामने आई थी, जो बेहद हैरान कर देने वाली थी। पहले वाहन को कुत्ते ने ही रोका था। चार कुत्ते सड़क पर बैठे हुए थे। सिपाहियों को हुक्म था कि कुत्तों को देखते ही गोली मार दी जाए, लेकिन जैसे ही पुलिस पेट्रोल कार रुकी, उनके पास ही एक धमाका हुआ और हर तरफ़ धुआँ फैल गया। दूसरी बात यह हुई कि स्ट्रीट लाइट भी ऑफ़ हो गई। सड़क पर अंधेरा छा गया। लाइट पूरे शहर की ही गुल हो गई थी। पुलिस पार्टी को एक तो धुआँ होने के कारण, दूसरे अंधेरा हो जाने के कारण कुत्ते नज़र नहीं आए और कुत्तों ने उन्हें गाड़ियों से ही खींच लिया। दूसरे पुलिस कार पर भी ऐसे ही हमला हुआ था। इन दोनों वारदातों में आठ पुलिस कर्मियों को कुत्तों ने काटा था। किसी के हाथ को काटा गया, किसी का चेहरा नोचा गया और किसी की टांग जख्मी हुई थी। लेकिन हमलावर कुत्तों में एक भी नहीं मारा गया, न पकड़ा गया। अब राजगढ़ में धड़ाधड़ इंसान कंकालों में तब्दील हो रहे थे। किसी को भी बचाया नहीं जा सका। एक अफवाह यह भी फैल गई थी कि यह शहर के आवारा कुत्ते नहीं, बल्कि कुत्तों के रूप में प्रेत हैं। अब इस बीमारी ने एक और नया रूप ले लिया था। जिन पुलिस वालों को कुत्तों ने काटा था, वह रेबीज का इंजेक्शन लगवाने के बाद सीधे पुलिस लाइन पहुँचे थे। उन्हें बिल्कुल अलग थलग रखा गया था। यह वाकया रात को हुआ था और सुबह लगभग छह बजे उन सिपाहियों ने अपनी बैरक से निकलकर अन्य पुलिस वालों पर ही कुत्तों के अंदाज में हमला कर दिया। इसी तरह की वारदातें दूसरी जगह भी हुई थीं। कुछ रोगियों ने तो अपने ही परिवार वालों को कुत्तों की तरह काट डाला था। ऐसी कई घटनाएँ घटी थीं। वह लोग जिन्हें मरीजों ने काट खाया था, वह भी ब्लैक बंद के शिकार हो गए थे। मेडिकल हॉस्पिटल में शवों के अंबार लगने शुरू हो गए थे। हिंदुओं के शव को दफनाया नहीं जाएगा। यह हमारी धार्मिक नीतियों के विरुद्ध है। शवों का अंतिम संस्कार होता है। एक भगवाधारी शख्स ने कहा, शास्त्री जी, डॉक्टरों का मानना है कि धुएँ में इस रोग के विषाणु फैलकर हवा में आ सकते हैं, इसलिए शवों को नहीं जलाया जाना चाहिए। कमिश्नर खान प्रतिनिधिमंडल को संबोधित करके बोला, आप लोग इस मामले में धर्म का चक्कर मत चलाए, प्लीज़। तो क्या बीमारी मिट्टी से नहीं फैलेगी? शास्त्री के साथ आए एक स्थानीय नेता ने पूछा, यह बीमारी कब्रों से फैल रही।
है। हिंदू के शवों को मुस्लिम की तरह कब्रों में दफनाया जा रहा है। हम ऐसा नहीं होने देंगे। क्यों भाई, क्यों रायता फैला रहे हो गुप्ता जी? यहाँ लोगों की जान जा रही है और इसमें भी आप लोग हिंदू मुस्लिम का एंगल तलाश कर रहे हो। इस देश में तुमसे बड़ी बीमारी कोई और नहीं है। हर बात में हिंदू मुस्लिम का एंगल तलाश करने लगते हो। कभी लव जिहाद, कभी गजवाए हिंद। मैं इस शहर में हिंदू मुस्लिम नहीं होने दूंगा। कमिश्नर खन्ना सख्त लहजे में बोला, अरे, यह हिंदू मुस्लिम चुनाव के समय करना तुम। प्रदेश में हमारी पार्टी की सरकार है मान्यवर। गुप्ता जी तैश में आ गया। लोग क्या कर लेगा वे तू? मैं तो वैसे ही तंग आ गया हूँ इस शहर से। हमारे पुलिसकर्मी भी शिकार हुए हैं। जा यार, दफा हो जा यहाँ से। जो तुझे करना है कर, कसम से मेरा बस चले तो तुम लोगों को क्या कर लोगे हमारा। देखते हैं हिंदुओं की लाशों को कैसे दफनाया जाता है। चलो भाइयों, सभी कब्रिस्तान को घेर लो। कब्रिस्तानों में नहीं नेताजी, उन्हें नंदा नदी के रेतीले तट पर गाड़ा जा रहा है। नेता के सहयोगी ने बताया, चलकर सभी शवों को निकालो और इस कमिश्नर को भी देखना होगा। है तो मुसलमान ही, यह हिंदुओं का धर्म नष्ट कर रहा है। यह लोग हिंदुओं के शवों को कस्टडी में लेकर उन्हें दफना रहे हैं और इसी खान के आदेश पर हो रहा है। एक घंटे बाद शहर में कमिश्नर खान मुर्दाबाद के नारे लगने लगे और कमिश्नर के ऑफिस में फोन घंघनाने लगे। कमिश्नर उस वक्त सीधे चीफ मिनिस्टर से हॉटलाइन पर बात कर रहा था। नहीं सर, ऐसा मेरे आदेश से नहीं हो रहा है, डॉक्टरों की सलाह से हो रहा है। आपको मालूम होना चाहिए, हिंदू राम नाम सत्य है के साथ अर्थी उठाते हैं। हिंदू धर्म में अंतिम यात्रा भी राम के नाम से होती है। जी, मैं जानता हूँ। आप शवों को उनके परिवारों को सौंप दें, वह जैसा चाहे अपने धर्म के अनुसार क्रिया करें। शहर में महामारी फैलने का खतरा है जनाब। कमिश्नर बोला, आपसे जो कहा जा रहा है किया जाए। बहुत से हिंदू परिवारों की नाराजगी की शिकायत आई है कि उनके परिवार के शवों को मुस्लिम रीति से दफनाया जा रहा है। मुस्लिम में दफनाते हुए फातिहा पढ़ा जाता है सर, हम इन्हें राम नाम सत्य है कहकर ही दफना रहे हैं। खान साहब, जरा यह तो सोचो कि अगर हिंदू भड़क गए तो आपका घेराव भी हो सकता है। मामला दूसरा रंग भी पकड़ सकता है। हिंदुओं को तो आपके नेता लोग भड़का रहे हैं। कल को इस महामारी ने विकराल रूप ले दिया तो इसका जिम्मेदार कौन होगा? मुझसे ही सवाल किए जाएंगे या डी एम से पूछा जाएगा। No sir, I am sorry. हम आम जनता को महामारी में नहीं झोंक सकते। डी एम मधुकर जी भी हिंदू हैं और हम सबकी राय एक ही है। हमें राजगढ़ को बचाना है। अब आपको जो करना है करिए, लेकिन जब तक मैं पद पर हूँ मेडिकल राय को अनदेखा नहीं कर सकता। हम लोग अपने तौर पर शहर को महामारी से बचाएंगे। इतना कहकर कमिश्नर ने मुख्यमंत्री से वार्ता समाप्त करके फोन काट दिया।
कमिश्नर के सामने एस एस पी बैठा हुआ था। सर, मेरा ट्रांसफ़र किसी दूसरी जगह करवा दीजिए। एस एस पी ने हाथ जोड़ते हुए कहा। आप भी हिम्मत हार गए क्या? कमिश्नर बोला, हौसला क्या होता है, हमसे सीखो। हम आज तक किसी नेता के दबाव में नहीं आए। हम जानते हैं, यह लोग अधिक से अधिक हमारा ट्रांसफ़र करवा सकते हैं। लेकिन ट्रांसफ़र की फ़िक्र उन्हीं को होती है, जिनके परिवार रिश्वतखोरी से पलते हैं। जो सिर्फ़ अपने वेतन से परिवार का खर्च चलाते हैं, उनका कोई भी नेता कुछ नहीं बिगाड़ सकता। चाहे वह प्रधानमंत्री ही क्यों न हो। इसलिए सर्विस करनी है तो उसूल बना लो। किसी पॉलिटिशियन से नहीं डरना है। हम लोग पढ़ लिख कर अफसर बने हैं और यह नेता बिना पढ़े ही मंत्री संतरी बन जाते हैं। यह इंसानियत की सबसे बड़ी महामारी है। अगर हम लोग इनके तलवे चाटते रहे तो सारी मानवता खतरे में पड़ जाएगी। मैं डी एम से बात करता हूँ। यह लोग हंगामा कर सकते हैं, क्योंकि इन्हें इंसान इंसान नहीं, बोट नज़र आता है। जब तक राजगढ़ की महारानी ज़िंदा थी, तब तक इनकी एक भी नहीं चलती थी। आज भी यहाँ के लोग राज परिवार की बात मानते हैं और वे लोग हमारे साथ हैं, इसलिए किसी बात की फ़िक्र मत करिए। इतना कहकर कमिश्नर ने डी एम को फ़ोन लगा दिया। एक घंटे के भीतर कमिश्नर खान ने आपातकालीन मीटिंग बुला ली। सर, यह उन कुत्तों के कुछ फोटोग्राफ्स हैं। एक पुलिस ऑफिसर ने कुत्तों की तस्वीरें कमिश्नर के सामने रख दी। सभी कुत्ते कद्दावर थे। उनकी आँखें लाल लाल थीं, बाल बड़े थे। कमिश्नर ध्यान से कुत्तों की तस्वीरें देख रहा था। यह तो पहाड़ी कुत्ते हैं। राजगढ़ में ऐसे कुत्ते नहीं हैं। यहाँ के लोकल कुत्तों का कद इतना बड़ा नहीं होता। यह भोरिया नस्ल के कुत्ते हैं जो तिब्बत या हिमालय की बर्फपोश पहाड़ियों में पाए जाते हैं। एक मिनट। तस्वीरें मोबाइल से खींची गई थीं। कमिश्नर के सामने उसका फ़ोन रखा गया था। कमिश्नर ने उसे अपने फ़ोन में ट्रांसफ़र कर लिया। तस्वीरें किसने खींची हैं? कमिश्नर खान ने पूछा। जी सर, मैंने खींची हैं। एक पुलिस कांस्टेबल ने कहा, जिस वक्त उन कुत्तों ने हमारी मोबाइल गाड़ी पर हमला किया, उस वक्त मैं भागकर एक जगह छुप गया और उनकी तस्वीरें उतार डाली। तुम लोगों ने उन पर फायरिंग क्यों नहीं की? सर, वहाँ भगदड़ मची हुई थी। जिस समय हमारी दो गाड़ियाँ स्टेशन पर पहुँची, वहाँ चीख पुकार और भगदड़ मची हुई थी। सब गाड़ियों से उतरकर स्टेशन की इमारत की तरफ़ मूव कर ही रहे थे कि कुत्तों ने हमारी टीम पर हमला कर दिया। उस सूरत में फायर करना मुमकिन नहीं था। हर कोई उन कुत्तों से जान बचाने की कोशिश कर रहा था। हमारे चार जवान उनके शिकार हो गए, सर। जब यह सब हो रहा था तो मैं छुपकर उनकी तस्वीरें उतार रहा था। वहाँ पर्याप्त रोशनी थी। वैसे मेरे फ़ोन से अंधेरे में भी तस्वीर उतारी जा सकती है।
कमिश्नर ने अपने फोन पर उन तस्वीरों को जूम किया और फिर चौंक पड़ा। तस्वीरों में कुत्तों के माथे पर एक निशान बना हुआ था। एक खोपड़ी का निशान था, बिल्कुल वैसा ही जैसे किसी मोनोग्राम का चिन्ह हो। यह तो कुत्तों का ऑर्गेनाइज्ड गैंग लगता है। कमिश्नर ने कहा, इसका मतलब साजिशन यह काम किया जा रहा है। कौन कर सकता है यह सब? कुछ विशेष कुत्तों को बाकायदा ट्रेंड किया गया है और उनकी बॉडी में वायरस डाला गया है। क्यों डॉक्टर बनर्जी, आपका क्या ख्याल है? क्या यह मुमकिन है कि कुत्तों में यह वायरस डाला जाए और फिर कुत्ते अपने दांतों के जरिए इंसान की बॉडी में वह जहर डाल दें? मेरा भी यही शक है सर। इस बीमारी को प्लांट किया गया है। अगर यह वायरस आम कुत्तों में होता तो पहले भी ऐसे हादसे होते। लेकिन आप तो कह रहे थे पहले भी ऐसे केस पाए गए हैं जिनका इलाज डॉक्टर आदित्य कर रहा था। जी, डॉक्टर आदित्य हमारे हॉस्पिटल में भी मरीजों को देखते रहे हैं। और अब आपको लगता है कि यह साजिश है? कोई इन कुत्तों के जरिए यह महामारी फैला रहा है। कौन कर सकता है यह काम? मेरा शक डॉक्टर आदित्य पर है सर, बनर्जी ने जवाब दिया। ओ गॉड, तो क्या पहले भी डॉक्टर आदित्य ने यह काम किया था? मेरा संदेह था, लेकिन अब यह संदेह पुख्ता हो गया है। बहुत सीधी सी बात है। पहले महामारी फैलाओ, फिर इलाज के लिए मोटी रकम वसूल करो। वह अपनी लैब में रेबीज पॉइंट फोर के इंजेक्शन तैयार कर रहा था और उसने इसका पेटेंट भी करवाया हुआ है। सरकार ने इस मामले में हस्तक्षेप किया और उसके इंजेक्शन को प्रतिबंधित कर दिया। सरकार उससे कोई डील करना चाहती थी। What do you mean? आज के दौर का इंसान कुत्त सब बदतर हा गया है सर। इस बीमारी को बहुत बड़े पैमाने पर कारोबारी तौर पर देखा जा रहा था। पहले तो मैं भी इस गेम में शामिल होना चाहता था, लेकिन बाद में मेरी आत्मा ने कहा कि यह पूरी मानव जाति से खिलवाड़ होगा। सारी दुनिया में ऐसी बेशुमार लैब हैं जहां जैविक हथियारों पर काम चल रहा है। इसी किस्म के वायरस बनाकर किसी भी देश की अर्थव्यवस्था चौपट करके भारी मुनाफा कमाते हैं। वह अपने किसी भी दुश्मन देश पर इन हथियारों का प्रयोग करते हैं। यह काम दो तरह से होता है। पहले महामारी का वायरस छोड़ दो, मानव जाति का संहार करो, फिर उससे निजात दिलवाने के लिए ऐसे टीके तैयार करके मार्केट में पेश कर करोड़ों डॉलर कमाओ। यह धंधा है सर, जिसे सभी मुल्क कर रहे हैं। जब आदित्य ने इसका वायरस तैयार किया तो उसने राजगढ़ में ही अपना प्रयोग शुरू किया। मैंने उसकी योजना समझ ली और इस कारोबार में शामिल होने की ऑफर दी, जिसे उसने ठुकरा दिया। वह अपनी कोई बड़ी लैब बनाना चाहता था, लेकिन तब तक सरकार ने उस पर रोक लगा दी और उससे कोई बड़ी डील होनी थी। लेकिन अचानक आदित्य रहस्यमय तरीके से गायब हो गया। उसने अपने गायब होने के सिलसिले में अपहरण की कहानी तैयार की। मेरा अनुमान है कि उसने कोई बड़ी लैब तैयार कर ली है या उसके साथ कोई बड़ा नेटवर्क काम कर रहा है।
इन कुत्तों को इसी काम के लिए तैयार किया गया है। शहर के आम कुत्तों में यह वायरस नहीं है। इसका मतलब हमने व्यर्थ में इतने कुत्तों को मरवा दिया। मीटिंग में D M S S P और कुछ अन्य अफसर मौजूद थे। तभी मीटिंग हॉल के बाहर नारे गूंजने लगे। बाहर कमिश्नर खान मुर्दाबाद के नारे गूंज रहे थे। अब इनका क्या करें? डी एम ने सवाल किया। लट बरसा दो सालों पर। हर चीज में हिंदू मुस्लिम का एंगल तलाश कर लेते हैं। यहाँ पूरे शहर में नागरिकों की जान सांसद में पड़ी है और यह लाशों पर भी राजनीति कर रहे। हम इस मुल्क के सबसे बदतरीन दौर से गुजर रहे हैं। हो सकता है मेरा ट्रांसफर कर दिया जाए। मुझे अपने बुजुर्गों पर अफसोस होगा जिन्होंने इस मुल्क को आजाद कराने में अपनी शहादत दी। डॉक्टर बनर्जी, क्या सभी शवों को दफनाना जरूरी है? जी हाँ, वायरस धुएं के जरिए हवा में फैल सकता है। जमीन के अंदर ऐसे बैक्टीरिया होते हैं जो वायरस को बॉडी में घुसकर खत्म कर देते हैं। ऐसा नहीं है कि हिंदुओं में दफनाने की रीत नहीं है। बहुत से महात्माओं को पहले भी जमीन में दफनाकर उनकी समाधि बनाई गई है। कुछ बीमारियों में मरे लोगों की भी चिता नहीं चलाई जाती। प्लेग में भी हजारों लोगों को दफना दिया गया था। अभी एक काम कीजिए, कमिश्नर ने एस एस पी से कहा, आप नंदा नदी के उस रेतीले तट को घेर लीजिए जहां हिंदुओं के शवों को दफनाया गया है। कोई परिंदा भी वहां पर नहीं मारना चाहिए। कुछ लोग हिंदू कम्युनिटी को भड़काना चाहते हैं। शायद उन शवों को निकालकर उनकी चिता जलाने की कोशिश करें। जी सर। यह लोग सिर्फ एक मैसेज देना चाहते हैं कि एक मुसलमान कमिश्नर ने हिंदुओं के शवों को दफनाने का हुक्म दिया। हो सकता है कि मेरा ट्रांसफर करवा दिया जाए, पर मेरे जाने के बाद भी आपको शहर को बचाना है। यह आप सबकी जिम्मेदारी होगी। गश्ती दलों को हुक्म है कि वह रात को गश्त करते समय हरगिज अपनी गाड़ियों से बाहर न निकले और इन कुत्तों को देखते ही गोली मार दें। जरूरी निर्देश देने के बाद कमिश्नर ने मीटिंग समाप्त कर दी। जब वह बाहर निकला तो उसकी गाड़ी का घेराव किया गया। नारेबाजी हुई। गनीमत थी कि किसी ने कमिश्नर की कार पर पथराव नहीं किया। कमिश्नर की गाड़ी धीरे धीरे भीड़ को चीरते हुए निकल आगे गई। उस गाड़ी के आगे एक पुलिस वैन में भी कुछ जवान हर स्थिति से निपटने के लिए मुस्तैद थे। जैसी की आशंका थी, शहर में आग लगा दी गई थी। एक बहुत बड़ी भीड़ नंदा नदी के तट की तरफ बढ़ रही थी। रेतीले तट पर शवों को दफनाया गया था। हर शव के ऊपर एक तख्ती लगा दी गई थी जहां उसका नाम लिखा गया था। कल भी कुछ शव वहां दफनाए गए थे। भीड़ का नेतृत्व वही नेता कर रहे थे जिन्होंने कमिश्नर का घेराव किया था। वहां पुलिस बल तैनात था। एस एस पी खुद मौके पर पहुंच गया था। भीड़ को एस एस पी ने समझाने की बहुत कोशिश की, लेकिन भीड़ बड़े उत्तेजित नारे लगा रही थी।
उन लोगों पर बल प्रयोग नहीं किया जा सकता था। हालाँकि वहाँ बैरिकेडिंग लगा दी गई थी, लेकिन भीड़ ने बैरिकेडिंग तोड़ दी और पुलिस बल को धकेलती हुई आगे बढ़ गई। यह बड़ा संवेदनशील मामला था। कुछ लोग लकड़ियाँ भी ट्रकों में भरकर ले आए थे और नदी तट पर चिताएँ बननी शुरू हो गई थी। कुछ लोग कुदाल फावड़ा से कब्र खोदने लगे। पुलिस मूक दर्शक बनी रही। लेकिन यह क्या? किसी भी कब्र से कंकाल बरामद नहीं हुआ। अब तो वहाँ हाहाकार मच गया। अफवाह उड़ी कि पुलिस ने शवों को रातों रात वहाँ से हटाकर किसी दूसरी जगह दफना दिया है। रात के ग्यारह बज रहे थे। कमिश्नर खान ने अपने फोन का स्विच ऑफ कर दिया था। लैंडलाइन फोन भी ऑफ कर दिया था, क्योंकि सुबह से लगातार फोन आ रहे थे। बहुत से मीडियाकर्मी गायब हो चुके शवों के बारे में उससे सवाल जवाब करना चाहते थे। कमिश्नर हर सूरत में उनसे बचना चाहता था, क्योंकि वह जानता था कि लोग इस बात को एक्सपोज करने पर आमादा थे कि एक मुस्लिम पुलिस कमिश्नर ने हिंदुओं के शवों को भी गायब करवा दिए। वह जानता था कि उनका एंगल यही होगा। कमिश्नर खान ड्राइंग रूम में टहल रहा था। वह बहुत अपसेट था। उसकी समझ में नहीं आ रहा था कि शव कहाँ गायब हो गए। थोड़ी देर में कमिश्नर की बीवी जुबेदा बेगम ड्राइंग रूम में आ गई। मैंने पहले कभी आपको इतना परेशान नहीं देखा, जुबेदा बोली। मेरी सर्विस लाइफ में पहले कभी ऐसा हुआ भी तो नहीं। अगर उनके शव नहीं मिले तो सारा ठीकरा मेरे सिर पर फोड़ दिया जाएगा। उन्होंने सारे शहर में कई जगह आज मेरे पुतले जलाए हैं। देखिए जी, हमारी कोई औकात तो है नहीं, जुबैदा बोली। क्या मतलब? हमारा पुश्तैनी घर भी है, थोड़ी बहुत जमीनें भी हैं, गुजारा तो हो ही जाएगा। आप कहना क्या चाहती हैं बेगम? क्या ऐसी व्यवस्था की जहरीली हवा में आप सांस ले पाएँगे? मैं जीते जी आपको मरते नहीं देखना चाहती। आपको इस गंदी राजनीति के खिलाफ एक मजबूत संदेश देना होगा। मेरी नजर में आप एक कर्मठ जानबाज सिपाही हैं जिनके पूर्वजों ने स्वतंत्रता संग्राम में अपनी शहादत दी है। अगर आप मेरी सलाह मान ले तो बहुत बड़ा बोझ आपके सिर से उतर जाएगा। ओके। अगले दिन कमिश्नर खान ने अपना त्यागपत्र पेपर टाइप किया और उसे पोस्ट करके इस्तीफे को ऑनलाइन कर दिया। त्याग पत्र में साफ तौर पर एक लाइन लिखी गई, मैं मुसलमान हूँ। त्याग पत्र लिखने से पहले ही तैयारियाँ कर ली गई थीं। कुल दो प्राणियों का परिवार कुल था। सामान भी कुछ ज्यादा नहीं था। कोठी को लॉक करके चाबियाँ पुलिस हेडक्वार्टर में जमा करवा दी गई। कमिश्नर किसी से भी नहीं मिला। सबको इस्तीफे की खबर मिल चुकी थी। वह अपनी बेगम के साथ कार में बैठकर राजगढ़ को अलविदा कहकर अपने उस वतन की तरफ लौट पड़ा जहाँ उसका पुश्तैनी घर था। राजगढ़ से लगभग दो सौ किलोमीटर दूर उसका गाँव था जहाँ उसका जन्म हुआ था।
उसके चेहरे पर अब कोई उदासी नहीं थी। वह जैसे हर समस्या से आज़ाद हो गया था। चेहरे पर मुस्कुराहट थी। शाम का धुंधलका फैल चुका था। रात की स्याही सड़कों पर उतरती जा रही थी। राजगढ़ में शाम होते ही वीरानी छा जाती थी। सब अपने अपने धंधे समेटकर रात का अंधेरा छाने से पहले ही अपने घरों को लौट जाते थे। हर तरफ़ वीरानी थी। अभी वह राजगढ़ की सीमा पार करके नेशनल हाईवे के निकट पहुँचा था और एक मोड़ काटकर हाईवे पर आना ही चाहता था कि उसे अपनी कार रोक देनी पड़ी। सड़क पर बड़े बड़े पत्थर पड़े हुए थे और नेशनल हाईवे तक जाने के रास्ते में अवरोध मौजूद था। उसकी कार की हेडलाइट रोशन थी। कार रोककर उसने आसपास निगाह डाली, यह देखने के लिए कि हाईवे पर पहुँचने के लिए कोई दूसरा रास्ता है या उसे पीछे जाना होगा। पीछे एक कच्चा रास्ता है, बेगम बोली। वैसे इन पत्थरों को हटाना कोई ज़्यादा मुश्किल काम भी नहीं, खान ने कहा। ऊपर बेतरतीब टीले थे, नीचे डलुआ भाग था। मैं कोशिश करता हूँ, कमिश्नर ने कहा। लेकिन यह पत्थर सड़क पर कैसे आ गए? हो सकता है चट्टान से टूटकर गिरे हो, कमिश्नर बोला और ड्राइविंग सीट का दरवाज़ा खोलकर नीचे उतर गया। बेगम भी उसकी मदद के लिए नीचे उतर आई। अब वह दोनों मिलकर पत्थर हटाने लगे। तभी उन्हें अपने पीछे गुर्राहट सुनाई दी। कमिश्नर ने एकदम चौंक कर दाएँ बाएँ और पीछे देखा। उसे झाड़ियों के बीच अंधेरे में कुछ अंगारे से रोशन दिखाई दिए। उसकी रिवॉल्वर गाड़ी के डैशबोर्ड में रखी हुई थी। खतरे का आभास होते ही वह तेज़ी के साथ बेगम का हाथ पकड़कर कार की तरफ़ दौड़ा। कमॉन, यहाँ कुछ गड़बड़ है, उसने चीख कर कहा। लेकिन गड़बड़ का मुकाबला करने से पहले गड़बड़ हो चुकी थी। आसपास की झाड़ियाँ हिली और दो खौफनाक कद्दावर कुत्तों ने झाड़ियों से छलांग लगा दी। कमिश्नर कार तक पहुँचने से पहले ही उनकी जद में आ गया। उसके मुँह से एक दर्दनाक चीख निकली। दूसरी चीख बेगम की थी। दूसरे कुत्ते ने बेगम पर छलांग लगाए और वह अपना संतुलन बरकरार न रखते हुए धड़ाम से पुश्त के बल सड़क पर गिर पड़ी। जुबैदा, कमिश्नर अपनी जान की परवाह न करते अपनी बीवी को बचाने लपक पड़ा। एक कुत्ता जुबैदा के सीने पर सवार था और उसने जुबैदा की गर्दन अपने जबड़े में दबोच ली थी। कमिश्नर उस कुत्ते से लिपट पड़ा, लेकिन दूसरा कुत्ता उसकी पुश्त पर चढ़ गया था। अब खान का संतुलन भी गड़बड़ा गया और वह जुबैदा के पास ही सड़क पर गिर पड़ा। अब दोनों के मुँह से खौफनाक चीज़ें निकल रही थीं। वह अपने बचाव के लिए उस शैतान कुत्तों से जद्दोजहद कर रहे थे। उनकी चीखें सुनने वाला वहाँ दूर दूर तक कोई नहीं था। उस रात तीन और जगह वारदात हुई। इस बार कुत्ते घरों में घुसे थे। वह चहारदीवारियाँ फलांग कर तीन बंगलों में घुसे थे। कुत्ते चार चार के ग्रुप में थे। एक कोठी डी एम की थी, दूसरी एस एस पी और तीसरी डॉक्टर बैनर्जी की। डी एम और एस एस पी की कोठी पर तो सिक्योरिटी गार्ड भी तैनात थे, लेकिन उनको खबर तब हुई जब इमारत के अंदर से चीख पुकार सुनाई थी। वह दौड़कर अंदर गए पर उसी वक्त दोनों ही जगह लाइट ऑफ़ हो गई थी और अंधेरा छा गया था।
बैनर्जी की कोठी पर भी एक वॉचमैन था। कुत्तों ने सबसे पहले उसी पर हमला किया था। एक कुत्ता उसका नरखरा उधेड़ने लगा। तीन कुत्ते इमारत के अंदर घुस गए। उनका एक्शन बिल्कुल दहशतगर्द इंसानों जैसा था। सुबह पूरे शहर में कोहराम मच गया। जिसने भी यह खबर सुनी उसका चेहरा धुआँ धुआँ हो गया। पुलिस लाइन की गाड़ियाँ दौड़ती फिर रही थी, किंतु सबके चेहरों पर दहशत के बारह बज रहे थे। उन्होंने राइफलें तो पकड़ी हुई थी पर उनके हाथ कांप रहे थे। तुरंत ही उन सबको अस्पताल रवाना किया गया, पर यह तय था कि उनकी जिंदगी के सिर्फ 24 घंटे बचे थे। अलबत्ता जुबैदा बेगम ने तो दम ही तोड़ दिया था। नेशनल न्यूज चैनलों के रिपोर्टर्स ने तो कई दिनों से वहां डेरा डाला हुआ था। वह अपने कैमरा टीम के साथ अस्पताल की तरफ दौड़ पड़े। यह सुबह राजगढ़ के लिए बड़ी सनसनीखेज थी। इस शहर में रुकना अब ठीक नहीं भाई जी, एक न्यूज चैनल के कैमरा पर्सन ने लरचते स्वर में कहा। जब एस एस पी और डी एम के बंगले सुरक्षित नहीं है तो हम होटलों में कैसे सुरक्षित रह सकते हैं? मैं तो चला घर को। का क्या अमा रिपोर्टिंग, भाड़ में जाए रिपोर्टिंग। कैमरामैन अपना सामान और आईडी समेटकर बैग में भरने लगा। मैं कहता हूँ, इस वक्त जान बचाना जरूरी है। यह काम भूत प्रेतों का है भाई जी, कभी भी हम लोगों का नंबर लग सकता है। निकल चलो भाई जी, चैनल वाले हमें नौकरी से निकाल देंगे। लात मारता हूं मैं ऐसी नौकरी पर। ठीक है तो फिर रिपोर्टर ने भी हथियार डाल दिए। यही स्थिति दूसरों की भी थी। शाम होने से पहले सभी रिपोर्टर्स ने पैकअप कर लिया। उन्होंने यह अंतिम समाचार शूट किया था। वे सब रात होने से पहले राजगढ़ की सीमा से बाहर हो जाना चाहते थे। दो तरफ पहाड़ियों से घिरा राजगढ़ एक ऐतिहासिक नगर था। उसमें नंदा नामक नदी भी बहती थी। नेपाल की सरहद से लगता यह शहर सैलानियों को ही नहीं, तस्करों को भी आकर्षित करता था। नेपाल से तस्करी करने वाले भी इसे अपना कारोबारी केंद्र बनाते थे। राजगढ़ का रेलवे स्टेशन सरहद का आखिरी स्टेशन था। सुबह से ही स्टेशन पर भागमभाग मची हुई थी। बाहर से आए जितने भी लोग वहां विभिन्न होटलों और गेस्ट हाउस में ठहरे हुए थे, वह सब लौट रहे थे। इसी कारण स्टेशन पर खासी भीड़ बढ़ गई थी। शहर की फिजा में भी दहशत फैली हुई थी। रात को अब वहां परिंदा भी पर नहीं मारता था। सब अपने खिड़की दरवाजों को बंद रखते थे। फिर धीरे धीरे पूरे शहर में सन्नाटा पसरना शुरू हो गया। पुलिस वाले भी अपनी ड्यूटी छोड़कर भाग रहे थे। हालत यह थी कि बाहर से मदद के लिए भेजी जाने वाली कोई भी यूनिट राजगढ़ आने के लिए तैयार नहीं थी। फिर आर्मी की जाट रेजिमेंट को राजगढ़ में मोर्चा संभालने का ऑर्डर पास किया गया। इसकी कमान ब्रिगेडियर होशियार सिंह ने संभाल ली। पुलिस हेडक्वार्टर में ही ब्रिगेडियर होशियार सिंह ने अपना सेंटर बनाया।
सभी पुलिस वाले राजगढ़ छोड़ चुके थे। अब पुलिस लाइन में भी कोई नहीं था। ब्रिगेडियर ने सबसे पहले नगर में फ्लैग मार्च निकाला। सबसे आगे ब्रिगेडियर खुली जीप में अपनी यूनिफॉर्म पहने, मेडल लटकाए, सीना चौड़ा किए खड़ा था और एक ऐसे शहर में फ्लैग मार्च कर रहा था, जहां आदमी ही नजर नहीं आता था। उसने पूरे शहर का जायजा लिया और शाम को अपने ऑफिसर्स की मीटिंग ली। उन्हें निर्देश दिए कि आर्मी के जवान रात भर गश्त करेंगे, कुछ खास जगह को चिन्हित करके वहां चौकी बनाने का आदेश दिया। शहर की नाकाबंदी कर दी गई। अब उनकी अनुमति के बिना न तो शहर में कोई प्रवेश कर सकता था, न बाहर निकल सकता था। राशन का माकूल इंतजाम था और पुलिस लाइन का मेस खोल दिया गया था। आज तीसरा दिन था। इस बीच कोई भी उल्लेखनीय घटना नहीं घटी। आर्मी के जवान सड़कों पर गश्त कर रहे थे। वह सब जंगी यूनिफॉर्म बने हुए थे। पूरे नगर में अनाउंसमेंट कर दी गई थी कि कोई सड़क पर नहीं दिखाई दे। सब अपने घरों में रहे। तीसरे रोज शाम को डिनर के बाद ब्रिगेडियर अपने कंट्रोल रूम में बैठा टीवी पर न्यूज देख रहा था। न्यूज में उसका इंटरव्यू भी आ रहा था। इस वक्त वह अपने ड्राइंग रूम में अकेला ही था। थोड़ी देर पहले कर्नल भास्कर वहां रिपोर्ट देकर गया था। बाहर आर्मी का पहरा था। टीवी पर न्यूज चल रही थी। रिमोट ब्रिगेडियर के पास ही सोफे पर रखा हुआ था। अचानक टीवी की स्क्रीन डार्क हो गई, जैसे प्रसारण एकाएक बंद हो गया हो। ब्रिगेडियर ने रिमोट से चैनल बदलना चाहा, परंतु इस स्क्रीन पर कोई फर्क नहीं पड़ा। ब्रिगेडियर ने सोचा शायद नेटवर्क का प्रॉब्लम है, लेकिन तभी स्क्रीन ऑन हो गया और उस पर जो दृश्य नजर आया उसे देखते ही ब्रिगेडियर चौंक पड़ा। वह यही समझा कि शायद कोई हॉरर मूवी चल रही है। वह एक कंकाल था जिसने एक आर्मी ओवरकोट पहना हुआ था और उसके कंधे पर एक रॉकेट लॉन्चर फिक्स था और हाथों में लाइट मशीन गन थी। ऐसा लगता था जैसे कोई फौजी कमांडो जंग में उतरने जा रहा हो, लेकिन वह कमांडो इंसान नहीं, एक कंकाल था या कोई रोबोट लगता था। अचानक उसका चेहरा जूम हुआ और अब स्क्रीन पर उसके चेहरे का क्लोजअप था। वह एक इंसानी कंकाल का कका चेहरा था। आंखों की जगह जैसे दो अंगारे रखे हुए थे। जैसे इंसानों ने विभिन्न क्षेत्रों में तरक्की की है और चांद सितारों पर अपनी धमक बनाई है, वैसे ही हमने भी तीसरे विश्वयुद्ध की तैयारियां शुरू कर दी है। ब्रिगेडियर होशियार सिंह। कंकाल के मुंह से अपना नाम सुनकर ब्रिगेडियर होशियार सिंह बुरी तरह उछल पड़ा। न चौंकने की जरूरत है और न मुझसे डरने की जरूरत है। तुम भी एक फौजी हो और मैं भी फौजी कमांडर हूँ। तुम मनुष्य द्वारा निर्मित आर्मी के ब्रिगेडियर हो और मैं प्रेतों द्वारा बनाया गया आर्मी जनरल हूँ। मेरा नाम kankal tiger है। कोई जरूरी नहीं कि मैं हमेशा इस पोस्ट पर रहा हूँ। मैं खत्म भी किया जा सकता हूँ। मेरे बाद दूसरा इस पोस्ट पर आ जाएगा और यह सिलसिला तब तक चलता रहेगा जब तक पूरे विश्व पर हमारा शासन नहीं हो जाता, जिसके लिए हमें विश्व को तीसरे महायुद्ध में झोंकना पड़ेगा। अब तुम अगर मुझसे कोई सवाल करना चाहते हो तो कर सकते हो।
क्या तुम मुझे कोई फिल्म दिखाकर डराना चाहते हो? यह कोई बहुत बड़ा करिश्मा नहीं है। आज के दौर में इंसान वीडियो कॉल भी करके एक दूसरे से बात करता है। तुमने शायद इस शहर के केबल सिस्टम को कंट्रोल किया हुआ है और अपने वीडियो फोन को टीवी सिस्टम से जोड़ दिया है। लेकिन तुम हो कौन? क्या कोई रोबोट हो या फिर किसी किस्म का मेकअप है? न तो मैं रोबोट है, न यह मेकअप है और न ही मैंने केबल सिस्टम पर कंट्रोल किया है। मैंने केवल तुम्हारे टीवी को हैक किया है, बल्कि इसे यूं समझो कि मैंने पूरे राजगढ़ के सिस्टम को हैक कर लिया है। यहाँ अब जो भी काम होगा हमारी इच्छा से होगा। तुम लोग अगर हमारी आर्मी ज्वाइन करना चाहते हो तो खुला ऑफर है। शर्त यही है कि पहले तुम्हें मरना पड़ेगा, ठीक वैसे ही जैसे इस शहर में लोग मर चुके हैं। क्या तुम police commissioner Khan, D M और एस एस पी के कंकाल से बात करना पसंद करोगे? अच्छा, तो अब तुम तीन और कंकाल हमें दिखाना चाहते हो। ओए भूत पुत्र, बंद कर अपना यह ड्रामा। खैर, तू क्या बंद करेगा, मैं ही टीवी ऑफ किए देता हूँ। मेरा सुझाव है कि या तो तुम अपनी यूनिट के साथ वापस लौट जाओ या हमारी आर्मी ज्वाइन कर लो। बकवास मत कर ओए। ब्रिगेडियर होशियार सिंह एक जाट था और अपने जीवन काल में दो जंग लड़ चुका था। उसे डराना इतना आसान काम नहीं था। उसने टीवी ऑफ करने के लिए रिमोट उठाया ही था कि वह कंकाल, जो खुद को kankal tiger कह रहा था, एकदम से टीवी की स्क्रीन फाड़कर होशियार सिंह के ठीक सामने आकर खड़ा हो गया। अब ब्रिगेडियर पूरी तरह उछल पड़ा। कंकाल ने एक सोफा खींचा और ब्रिगेडियर के ठीक सामने आकर बैठ गया। उसने एक हाथ उठाया और ड्राइंग रूम का दरवाजा भी लॉक हो गया। मैं नहीं चाहता कि हमारी बातों में कोई दखल देने आ जाए या तुम खतरे का सिग्नल देकर किसी को बुला लो, इसीलिए मैंने न सिर्फ दरवाजा बंद कर दिया है बल्कि इस इमारत के हर सिस्टम को अपने कंट्रोल में ले लिया है। अब तुम्हारा मोबाइल फोन भी लॉक है। वैसे तुम चाहो तो अपनी रिवॉल्वर से मुझ पर गोलियां भी चला सकते हो। ब्रिगेडियर के पास रिवॉल्वर तो थी, पर इस वक्त वह एक मेज की दराज में पड़ी थी। वह उस तरफ मेज की दराज में पड़ी है। kankal tiger बोला, उठा लो। लेकिन होशियार सिंह ने रिवॉल्वर उठाने की कोशिश नहीं की। वह समझ गया कि जो शख्स यह भी जानता है कि रिवॉल्वर कहाँ रखी है, वह कुछ और ही चीज है। क्या तुम किसी दूसरे ग्रह के एलियंस हो? ब्रिगेडियर को पहली बार अपना स्वर कांपता हुआ महसूस हुआ। नहीं, मैं एलियंस नहीं हूँ। दरअसल मैं एक प्रेत हूँ। हम में से बहुत से लोग जो मर चुके हैं और भूत प्रेत बन गए, या जो योनियां पहले से मौजूद हैं जिन्हें इंसान देख नहीं पाता, उन सब का एक फ्रंट तैयार किया जा रहा है और वह इसलिए किया जा रहा है क्योंकि वर्तमान समय में हर मुल्क पर इंसानी शैतानों का राज कायम हो चुका है। उनके शासक पूरी मानव जाति के लिए खतरा है। हम एक नए युग की शुरुआत करना चाहते हैं जिसे तुम सतयुग भी कह सकते हो। आज के दौर में नब्बे प्रतिशत इंसान नंगा हो चुका है। किसी को सत्ता की भूख है ताकि वह अपनी अयाशियां कर सके, किसी को दौलत कमाने की ऐसी भूख है कि वह हर गंदा काम कर गुजरने के लिए तैयार रहे।
यही कारण है कि 5G, 6G और 7G की दिशा में मानव सभ्यता को धकेला जा रहा है। इसके विकरण में पशु पक्षी हाथ खत्म हुए जा रहे हैं। प्रकृति के सौंदर्य को निचोड़ लिया गया है। आज इंसान इंसानियत का दुश्मन बन बैठा है। यह बिल्कुल नया विश्व है, जहां महामारी के लिए वायरस छोड़े जाते हैं और फिर लाशों पर कारोबार किया जाता है। हर देश का शासक ही आज राक्षस बन चुका है। इसी होड़ में विश्व युद्ध होगा और इसी युद्ध में हमारी आर्मी सबसे महत्वपूर्ण भूमिका निभाएगी। हमारी आर्मी के ऑफिसर या किसी भी प्रेत को धन का लालच देकर नहीं खरीदा जा सकेगा। हमारी आर्मी में तुम्हारी तरह के ब्रिगेडियर भी नहीं होंगे, जिनको तनख्वाह तो साठ सत्तर हजार मिलती हो और उनकी संपत्ति करोड़ों की हो। क्या तुम्हारे बेटे विदेशों में नहीं पढ़ते, जिनमें से प्रत्येक का खर्चा पचास हजार महीना है? क्या तुम्हारे पास तीन लग्जरी गाड़ियां नहीं है? क्या तुम्हारे दस फ्लैट नहीं है? क्या तुम्हारी दो कोठियां नहीं है? कहाँ से आता है तुम्हारे पास यह पैसा? मैं बता दूं, आर्मी का सबसे करप्ट डिपार्टमेंट एसईएस डिपार्टमेंट से तुम्हें हर महीने पांच लाख मिलते हैं। इसके अलावा ट्रांसफर की कमाई और प्रमोशन देने की कमाई अलग है। तुम लोग दुश्मन की फौज से क्या लड़ोगे? तुम तो आतंकवादियों को, तस्करों को अपनी छत्रछाया में बॉर्डर पार करवाते हो। नेताओं की सियासत चमकाने के लिए जरूरत पड़ने पर अपने ही सैनिकों को बमों से उड़ाकर बताते हो कि वह आतंकवादी हमले में मारे गए। ब्रिगेडियर अब सहम गया। वह पहली बार इस कंकाल से डर महसूस कर रहा था। वह तो जैसे वर्ल्ड कंप्यूटर था। यहाँ अनपढ़ लोग हुकूमत करते हैं। इंसानों को जाति धर्म के नाम पर लड़ाते हैं। हमें पूरी दुनिया के इन्हीं दरिंदों से लड़ना है। हमारी पहली हुकूमत राजगढ़ में बनेगी, जहां हमारी पार्लियामेंट अपने फैसले लेगी और पहले इस देश के नेताओं को नेस्तनाबूद करेगी। इनकी तबाही बचाने के लिए कुछ मुल्क इनकी सहायता करेंगे और फिर हमारा टकराव उन मुल्कों से होगा। बस वहीं से विश्वयुद्ध छिड़ जाएगा। ब्रिगेडियर, मैं तुम्हें सिर्फ 24 घंटे का समय देता हूँ। या तो वापसी पूरी यूनिट के साथ, या फिर तुम सबका स्थानांतरण प्रेत योनि में कर दिया जाएगा। इतना कहकर kankal tiger उठ खड़ा हुआ। वह खड़े खड़े अपनी जगह पर किसी लट्टू की तरह घूम गया और फिर जिग की आवाज के साथ टीवी की स्क्रीन में समा गया। वहां से अपना हाथ हिलाकर बाय किया और स्क्रीन एक बार फिर डार्क हो गई। ब्रिगेडियर की सांस अटक सी गई थी। टीवी स्क्रीन पर एक बार फिर न्यूज चलने लगी। अब आप सुनिए राजगढ़ के ताजा समाचार। न्यूज रिपोर्टर समाचार सुना रहा था। ब्रिगेडियर होशियार सिंह ने टीवी ऑफ कर दिया और अपना मोबाइल फोन उठाया। उसने कर्नल भास्कर को फोन मिला दिया। इसी वक्त मुझसे आकर मिलो, ब्रिगेडियर ने कहा और फोन ऑफ कर दिया। ब्रिगेडियर होशियार सिंह इस समय शहर के सिटी हॉल में विराजमान था। उसके साथ कर्नल बलवंत डोगरा भी गरा भी मौजूद था, क्योंकि पुलिस प्रशासन शहर से नदारद हो चुका था और प्रशासन व्यवस्था पूरी तरह उलट पुलट हो गई थी। इस व्यवस्था को पुनः कायम करने के लिए ब्रिगेडियर होशियार सिंह ने मोर्चा संभाला था।
शहर में जाट रेजिमेंट ने मोर्चा संभाल लिया था और इन चंद दिनों में कुत्तों ने कोई वारदात नहीं की थी। होशियार सिंह ने सबसे पहला काम यह किया था कि राजगढ़ की नाकेबंदी कर दी थी। नगर में आने जाने के जितने मार्ग थे सबको ब्लॉक कर दिया गया था। रेलवे स्टेशन को भी सील कर दिया गया था। प्रयोजन सिर्फ इतना था कि न तो राजगढ़ में कोई प्रवेश करने पाए, न बाहर जाने पाए। वह बहुत ही मजबूत दिल गुर्दे का इंसान था। रात को जो कुछ हुआ था उसे उसने जादू समझकर नकार दिया था। इस समय शहर के गणमान्य और जनप्रतिनिधियों को उसने तलब किया था ताकि उनके विचारों और मान्यताओं का विश्लेषण किया जा सके। ब्रिगेडियर होशियार सिंह शहर की व्यवस्था को पटरी पर लाना चाहता था और डर का माहौल खत्म करना चाहता था। सबसे पहले मैं यह कहूंगा कि किसी भी अफवाह पर ध्यान न दिया जाए। हम साइंस के युग में जी रहे हैं। मैं मानता हूं कि जादू टोना हो सकता है। मेस्मरिज्म और सम्मोहन से बहुत से करिश्मे दिखाए जा सकते हैं। मैं यह भी मानता हूं कि भूत प्रेत, जिन आदि सिर्फ शब्द हैं, इनका कोई वैज्ञानिक आधार नहीं है। मानसिक बीमारियों के कारण कुछ लोग बीमार हो जाते हैं। ऐसी बहुत सी बीमारियां हैं। सिजोफ्रेनिया भी एक ऐसा ही रोग है। जब इंसान दूसरी कायनात के लोगों को देखता है और अपने व्यक्तित्व को अनेक भागों में विभाजित महसूस करता है, कुछ पागल भी हो जाते हैं। वह तरह तरह की बातें करते हैं। यह सब दिमागी बीमारियों हैं और बीमारियों का इलाज करने के लिए कुछ लोग अपना कारोबार चमका लेते हैं। डच डॉक्टर अफ्रीका में इसी काम के एक्सपर्ट होते हैं। वह इन मानसिक बीमारियों से रोगी को मुक्त करके यह प्रचार करते हैं कि उन्होंने भूत को भगा दिया। यह लोग जो भी इसके जिम्मेदार हैं, वह भूत प्रेतों की दहशत दिखाकर इस नगर को खाली करना चाहते हैं। मैंने जो खोजबीन की है उसके अनुसार डॉक्टर आदित्य इस मास्टर प्लान का कर्ता धर्ता है। सबसे पहले उसने अपने अपहरण का नाटक रचा। यकीनी तौर पर कहा जा सकता है कि उसने एक गैंग तैयार किया। सरकार ने चून की उसकी इजाद की दवा पर प्रतिबंध लगा दिया था, इसलिए उसने यह रास्ता अपनाया। उसने कुछ मोटिया कुत्तों को ट्रेंड किया जिनके माथे पर किसी खोपड़ी की मुहर लगा दी। इन कुत्तों को उसने अपनी ईजाद की इंजेक्शन रेबीज पॉइंट चार की एक्स्ट्रा पावर इंजेक्ट कर दी और फिर कुत्तों ने जगह जगह हमले करके ब्लैक बंग का शिकार बना दिया। एक्स्ट्रा डोज के कारण वह सब 24 घंटे के भीतर कंकाल बन गए। इसके पीछे उसका मकसद दहशत फैलाना था और फिर वह इस कारोबार को पूरी दुनिया में फैलाकर अरबों खरबों डॉलर्स का कारोबार करने का इरादा बनाए हुए था। आप में से कितने ही लोग होंगे जो ब्लैक बंग से बचने के लिए सुरक्षा टीका लगवाना चाहेंगे और उसकी कोई भी कीमत देने के लिए तैयार हो जाएंगे। विश्व में इस प्रकार का कारोबार फैलाने वाले बहुत से मुल्क और फार्मा कंपनियां हैं जो जैविक हथियारों का इस्तेमाल करके अपनी वैक्सीन का कारोबार करना चाहता है।
उन्होंने बड़ी बड़ी मुल्कों पर अपना शिकंजा कस लिया है। अगर वह देश उनके इशारों पर काम नहीं करेगा तो उसकी सरकार गिरा दी जाएगी। ताज़ा उदाहरण अमेरिका का चुनाव है। डोनाल्ड ट्रंप ने इसे एक्सपोज करने का प्रयास किया तो उसे अश्वेत आंदोलन से घेर कर बंकर में छुपने को मजबूर कर दिया, फिर उसे चुनाव में हरा दिया गया। सभी मीडिया हाउस को भारी भरकम रकम देकर खरीदा जाता है और इन महामारियों का प्रचार किया जाता है। जनप्रतिनिधियों को बीमारी भी भारी रकम चंदे के तौर पर दी जाती है। उन्हें बताया जाता है कि कैसे यह आपदा में अपना धंधा भी कर सकते हैं और फिर लूटमार होती है। इसी कॉन्सेप्ट पर डॉक्टर आदित्य काम कर रहा है। वह इस बीमारी को पूरे देश में है ही नहीं, विदेशों तक में फैला देगा। अभी यह इंजेक्शन चंद कुत्तों को लगी है, फिर आदमियों को लगाकर उन्हें करियर बना दिया जाएगा। वे पूरी दुनिया में यह बीमारी फैला देंगे। अब इस पूरी व्यवस्था को बचाने के लिए भारी बंदोबस्त और सुरक्षा की जरूरत है। जरूरत यह भी है कि उनके खिलाफ पुलिस भी काम करने से मना कर दे, सेना को भी विवश कर दिया जाए और राजगढ़ हर तरफ से उनकी राजधानी बन जाए। यह उनका मास्टर प्लान। इतना कहकर ब्रिगेडियर चंद लम्हों के लिए रुका। उसने गहरी दृष्टि सभी उपस्थित लोगों पर डाली। अगली कतार में सांसद जयशंकर भी बैठा हुआ था। उसी कतार में हाजी रसूल भी बैठा था। कुछ विधायक और नेतागण बैठे थे। प्रशासनिक अधिकारियों में एकमात्र शहर का मेयर बैठा हुआ था। और इस कार्यक्रम को एक ऐसी शक्ल दी जा रही है कि लोग इसे भूत प्रेतों का काम समझकर हथियार डालकर यहाँ से भागने पर मजबूर हो जाए। ऐसा ही एक करिश्मा पिछली रात मुझे भी दिखाया गया, जब एक कंकाल मेरे सामने आकर बोलता है कि वह kankal tiger है। उसने मुझे डराने की कोशिश की, लेकिन मैं खौफजदा नहीं हुआ, क्योंकि मैं जानता था कि भूत प्रेत कुछ होता ही नहीं, उसका कोई अस्तित्व ही नहीं है। मुझे आपके इन शब्दों पर आपत्ति है। उपस्थित समाज के जनप्रतिनिधियों में से एक शख्स खड़ा हुआ। वह पंडित जयंत दास था, जो गेरुआ वस्त्र धारण किए हुए था। फिर आप यह कहना चाहते हैं कि काली का भी महत्व नहीं है। राम जी काल्पनिक पात्र है, हनुमान भी कल्पना है, रामायण काल्पनिक कथा है, जिसमें साफ तौर पर इन शक्तियों का वर्णन है, जिसमें ताड़का है, सुरसा है, कुंभकर्ण है। खुद इन शक्तियों का स्वामी रावण है, जिसमें ऐसे ऐसे तत्वों का वर्णन है जो इन्हीं प्रेतों से काम लेते थे। फिर आप यह भी कह रहे हैं कि महिषासुर भी नहीं है, रक्तबोज, शुंभ निशुंभ, चंड मुंड, इन सबका कोई वजूद नहीं है। फिर आप यह भी कह रहे हैं कि इन भूत प्रेतों के सेना नायक शिव भी नहीं है। तब तो यह ब्रह्मांड ही नहीं है। आप भी नहीं है, हम भी नहीं है, जिसमें हम सब काल्पनिक है और कंप्यूटर में किसी ने यह प्रोग्राम तैयार किया है और वही हमें।
मूव करता है और वही हमें डिलीट भी कर देता है। सब लोगों ने चौंक कर जयंत दास की तरफ देखा। नहीं, मैं यह नहीं कह रहा हूँ। ईश्वर तो है और हम जीवित प्राणी हैं, पर जिस चीज को देखा नहीं गया, जिसे साइंस नहीं मानता, वह मेरी नजर में तमाम साइंस दान मूर्ख है। वह हवा को क्यों नहीं देख सकते जबकि हवा है? हम अग्नि को क्यों नहीं देख सकते जबकि हम सब अग्नि में बैठे हैं? यह देखो, उसने जेब से एक माचिस निकाली। क्या यह माचिस आग है? नहीं ना, पर इसमें वह केमिकल है जो हवा से आग को प्रकट कर देता है। इसका मतलब आग तो हवा में है, माचिस में नहीं, और हम इस आग में बैठे हैं पर जलती नहीं। तब जलती है जब अग्नि तत्व को प्रकट किया जाता है। उसने माचिस की तीली जलाकर दिखा दी। कहाँ से आए आग इसमें? वह बोला, इसी तरह साइंस इस प्रेत माया संसार को देख न पाने के कारण इसे फर्जी मानता है, पर आग हवा को फर्जी नहीं मानता। आपका परिचय? ब्रिगेडियर ने सवाल किया। मैं प्रेतराज सरकार ट्रस्ट का संचालक पंडित जयंत दास हूँ। इस शहर के सभी लोग मेरे बारे में जानते हैं और यह भी जानते हैं कि प्रेतराज सरकार में भूत प्रेतों के रोगियों का ही इलाज होता है। जिस kankal tiger की आप बात कर रहे हैं और कुत्तों के माथे पर जिसकी मोहर लगी है, वह है तो कंकाल ही, लेकिन प्रेत है। उसे प्रेत योनि में जीते जी ट्रांसफर कर दिया गया है, इसलिए आप उसे किसी भी हथियार से मार नहीं सकते, क्योंकि वह इंसानों की तरह जीवित हस्ती है ही नहीं। अब सवाल यह है कि वह कौन है, उसकी क्या सच्ची दास्तान है, वह मैं आपको बता सकता हूँ। उसके बाद ही उचित निर्णय लिया जाए। जयंत दास ने विक्रम की दास्तान सुनाई। वह कैसे कंकाल बन गया वहां तक का वर्णन सुना दिया। फिर उसने दास्तान आगे जारी रखी। उसने जो रूह परिवर्तन का खेल खेला है, मैंने उसकी काट करके अपनी बेटी को वापस उसकी रूह दिला दी और उसकी बेटी कामिनी मर गई, जिसे मैंने खुद चिता में मुखाग्नि दी। लेकिन मरते समय कामिनी ने मुझे बहुत कुछ बताया, जिसके कारण विक्रम से मेरी सहानुभूति हो गई। मैं चाहता था मेरा वह दोस्त वापस लौटकर प्रेतराज सरकार में हाजिरी दें तो प्रेतराज उसका शरीर प्रदान कर देते, लेकिन मैंने यह कोशिश तर्क कर दी क्योंकि असली रूप में आने के बाद वह सिर्फ मामूली इंसान भर रह जाता और जो उसकी बेटी पर बीती थी उसका इंतकाम न ले पाता। उसकी बेटी के साथ क्या हुआ था? कर्नल ने सवाल किया। आज मुझे यह सब कुछ साफ साफ बताना होगा ताकि जो लोग दोषी हैं उन्हें बेनकाब किया जा सके। देर सबेर kankal tiger उनसे भी हिसाब करने वाला है। उनमें सबसे पहला नाम वर्तमान सांसद जयशंकर का आता है। जयशंकर चौंका। उसने पलटकर जयंत की तरफ देखा। सांसद जी, चौंकिए मत। मैं तो यही समझता था कि तुम लोग और तुम्हारी पार्टी सचमुच रामराज की समर्थक है और इस देश में रामराज की स्थापना करना चाहती है, पर तुम्हारी सारी टोली ऊपर से नीचे तक महिषासुर की सत्ता है।
तुम लोग दुनिया के सबसे बड़े भ्रष्ट और अत्याचारी हो। क्या बकवास कर रहे हो तुम? जयशंकर ने चीख कर कहा। यह बकवास नहीं, सच्चाई है। तुम महिषासुर के प्रचार तंत्र का हिस्सा हो और तुम्हारा वध केवल काली ही कर सकती है और KANKal tiger काली का सबसे बड़ा भक्त है, जो ज़िंदा प्रेत है। तुमने डीएवी स्कूल के संस्थापक शिवकुमार से कहा कि तुम कामिनी को भोगना चाहते हो। उसने यह व्यवस्था अपने स्कूल में ही कर दी, जहाँ कामिनी दसवीं की छात्रा थी। तुमने उसके साथ बलात्कार किया और फिर उसे ब्लैकमेल किया। तुम लोगों की अयाशी का अड्डा स्कूल के पास ही एक फार्म हाउस था। कामिनी को वहाँ बुलाया जाता था। वहशी दरिंदे उसके साथ रेप करते थे। यही नहीं, और भी बहुत सी लड़कियों को ब्लैकमेल करके वहाँ लाया जाता था। बहुत से सियासतदान अधिकारी D M S S P तक उस जगह आते थे। KANKal tiger ने उनमें से दो को और उनके सरपरस्त कमिश्नर को भी सजा दे दी। उसने सजा का अनोखा तरीका अपनाया है। वह तुम्हें भी कंकाल बना देगा। वह सारे कंकाल आज उसके गुलाम हैं और उन्हें ठीक उसी तरह यातनाएँ दी जाती हैं, जैसा नरक का विधान है। उसने यहाँ दहशत फैलाने के लिए कुछ निर्दोषों को भी शिकार बनाया। वह कहावत है न कि गेहूँ के साथ घुन भी पिस जाते हैं। वजह यह भी है कि वह इस नगर को प्रेत राजस्थानी बनाना चाहता है। आज मेरी पूरी सहानुभूति उसके साथ है, अन्यथा मैं चाहता तो उसका यह अभियान रोक सकता था। मैं उसे अपनी गिरफ्त में ले सकता था, लेकिन मैंने फैसला किया है कि उसके कारवां को रोकना नहीं है। वह धन अर्जित करने के लिए यह महामारी नहीं फैला रहा है। उसका उद्देश्य बिल्कुल साफ़ है। वह तीसरा विश्व युद्ध शुरू करके महाशक्तियों को आपस में ही लड़ाना चाहता है, ताकि यह आपस में लड़कर खुद ही खत्म हो जाए, फिर वह एक नए युग का सूत्रपात करेगा। केवल नौ लाख इंसान ही जीवित रहेंगे। मुमकिन है उसमें एक मेरा भी नाम हो। का क्या नौ लाख ही क्यों? ब्रिगेडियर ने रोककर पूछा। कुदरत का एक संविधान है। इस पृथ्वी पर चार युग आते हैं, सतयुग, त्रेता युग, द्वापर और कलयुग। कलयुग के बाद फिर से सतयुग आता है, जहाँ इंसान सच बोलता है और धर्म का ध्वजा वाहक होता है। इसके अनेक मनवंतर हैं। इस समय पैतवस्त चल रहा है और अट्ठाईसवां मनवंतर है, जिसके इस कल्प के देवता वराह हैं, जो सबसे पहला अवतार है। आप लोग बहुत जल्द ही विश्व में प्रलय देखेंगे। यह प्रलय तीसरे महायुद्ध की शक्ल में दिखाई देगी। अतः मेरा निवेदन है कि खामोशी से इस नगर को खाली कर दें, अन्यथा आप सभी कंकाल बनने के लिए तैयार हो जाएँ। यह बकवास कर रहा है, झूठ बोल रहा है, जयशंकर चिल्लाया। इसके साथ ही वह उठ खड़ा हुआ। हकीकत यह थी कि वह खुद डर गया था। सभा में जमुनादास भी बैठा था, जिसने अपना दामाद खो दिया था, जिसने विक्रम की सारी संपत्ति पर कब्जा कर लिया था।
लेकिन विक्रम तो कुछ कैदियों के साथ फरार हो गया था। मैं नहीं जानता कि वह फरारी के बाद कहाँ रूपांश हो गया। जयंत ने कहा। जमुनादास थर थर कांप रहा था। वह मन ही मन हनुमान चालीसा पढ़ रहा था। अपने गुनाहों की माफी मांग रहा था। मैं अपने गुनाहों का प्रायश्चित कैसे करूं? जमुनादास ने कांपते स्वर में पूछा। अरे तुम अकेले नहीं हो। जब वह जेल में था तो उससे पहले डॉक्टर आदित्य ने उसे लूटा, फिर पुलिस वालों ने लूटा, एस एस पी ने उससे रिश्वत ली, यहाँ तक कि जज वकील ने भी भी उसे लूटा, फिर भी उसे सजा सुना दी गई है। उसने करप्शन का यह नंगा नाच देखा है, भोगा है। अगर उसके साथ यह सब न होता तो वह बरी होकर सीधा मेरे पास आता और मैं उसका शरीर वापस दे देता। लेकिन जयशंकर और उन पापियों का क्या होता जिन्होंने उसकी मासूम बेटी के साथ बलात्कार किया था। वह मेरी भी बेटी समान थी। अगर वह जिंदा होती तो हम कानूनी लड़ाई भी लड़ सकते थे, लेकिन जब पूरी पुलिस और कानून व्यवस्था ही भ्रष्ट हो चुकी है तो इंसाफ की गुंजाइश कहाँ रह जाती है। मैं अपने दोस्त का आज भी इंतजार कर रहा हूँ। जमुना दास, तुम्हारे साथ क्या होगा मैं नहीं जानता। तुम इस शहर से निकलना भी चाहोगे तब भी वह निकलने नहीं देखा। जयंत जी, आप मेरी रक्षा कीजिए। डीएवी स्कूल का प्रबंधक शिवकुमार भी उठकर जयंत के पैरों में गिर पड़ा। जयंत ने उसका गिरेबान पकड़कर खड़ा किया। मैं चाहूं तो तुम्हें अभी सजा दे सकता हूं। न जाने कितनी लड़कियों को तुमने हवस के दरिंदों के हवाले किया होगा, लेकिन मैं न तो तुम्हें माफ करूंगा न तुम्हें कोई सजा दूंगा। तुम जिसके गुनाहगार हो वही तुम्हें तुम्हारे गुनाहों की सजा देगा। असली खेल तो अब शुरू होगा। Police commissioner S S P D M इतने बड़े गुनाहगार नहीं थे। वह इस भ्रष्ट व्यवस्था का हिस्सा थे, पर मुझे नहीं मालूम तुम्हारे बारे में क्या फैसला सुनाया जाना है। उसके बाद जयंत ने ब्रिगेडियर की तरफ देखा। आप अपने जवानों को संकट में न डालें। जितनी जल्दी हो सके यह शहर छोड़ दे। उसने आपको चेतावनी दे दी है। ब्रिगेडियर ने कर्नल की तरफ देखा। कर्नल ने सहमति में सिर हिला दिया। जयशंकर की मर्सिडीज सड़क पर दौड़ रही थी। उसके आगे पीछे दो गाड़ियां चल रही थीं। उसकी गाड़ी में उसका पर्सनल गार्ड सतर्क बैठा हुआ था। आगे पीछे भी उसके कार्यकर्ताओं की गाड़ियां थीं। पुलिस प्रोटेक्शन तो अब रहा नहीं था। ड्राइवर गाड़ी चला रहा था। जयशंकर अपने मोबाइल फोन पर कह रहा था, जरूरी सामान पैक कर लो, हम आज ही यह शहर छोड़कर जा रहे हैं। मैं ब्रिगेडियर को इत्तला कर दूंगा कि वह रोड की ब्लॉकिंग खोल दें, ताकि जो लोग शहर छोड़ना चाहते हैं छोड़ दे। जयशंकर अपने सेक्रेटरी को फोन कर रहा था। तभी एक सिक्स सिलेंडर बाइक धड़धड़ाती हुई आई और उसने इन तीनों कारों को ओवरटेक किया। मोटरसाइकिल पर एक फौजी बैठा हुआ था। वह तीनों गाड़ियों को ओवरटेक करता हुआ आगे आ गया। फौजी का चेहरा कमांडो की तरह ढका हुआ था। सिर पर जंगी टोप था और कंधे पर क्लोनिन कोफ राइफल लटक रही थी। उसने तीनों गाड़ियों गाड़ियों को रुकने का संकेत दिया और गाड़ियाँ रुक गईं। वह यही समझे कि वह गश्ती सैनिक है। जयशंकर ने कार की खिड़की उतार दी। फौजी उसके पास आया। उसने तुरंत ही कार का दरवाज़ा खोला और जयशंकर को गिरेबान से पकड़कर बाहर खींच लिया। तभी तीन बाइक सवार और प्रकट हुए। वह भी फौजी यूनिफॉर्म में थे। उन्होंने अपनी गरने तानकर उन सबको कवर कर लिया और फिर उन सबको गाड़ियों से नीचे खींच लिया। तड़ तड़ तह तड़। फायर शुरू हो गई और देखते देखते वह सब वहीं ढेर हो गए। जयशंकर का गनमैन छलांग लगाकर भागा, लेकिन दो गोलियाँ उसकी पुश्त में भी समा गईं। अब वहाँ केवल एक शख्स जीवित खड़ा था। वह सांसद जयशंकर था, जो पहले वाले शख्स के सामने खड़ा थरथर काँप रहा था। विक्रम, कामिनी का पिता, सवार ने खनकते स्वर में कहा और चेहरे का कपड़ा हटा दिया, kankal tiger. जयशंकर थरथर कांपने लगा। उसके सामने एक कंकाल का चेहरा था। माँ, मुझे माफ़ कर दो, वह हकलाया। kankal tiger ने कोई जवाब नहीं दिया। अगले दिन उसकी लाश चौराहे पर टंगी मिली। सीने पर एक तख्ती पर लिखा था, बलात्कारी। राजगढ़ की सड़कों पर सन्नाटा था। बहुत से लोग पलायन कर चुके थे। डीएवी स्कूल का संस्थापक अपने बंगले के सारे दरवाजे बंद करके अपने ड्राइंग रूम में बैठा न्यूज़ देख रहा था। उसके घर पर सैटेलाइट से सीधे प्रसारण का सेट बॉक्स लगा हुआ था। ब्रेकिंग न्यूज़ में राजगढ़ की ही चर्चा थी। राजगढ़ की सूनी सड़कों को दिखाया जा रहा था। चौराहे पर लटकी हुई सांसद जयशंकर की लाश के साथ जो स्टोरी दिखाई जा रही थी उसकी असलियत छिपा दी गई थी। यह नहीं बताया जा रहा था कि उसने एक मासूम लड़की कामिनी के साथ रेप किया था और उसका बाप ही kankal tiger था, जिसने उसे बीच चौराहे पर फांसी पर लटका दिया था। अलबत्ता न्यूज में दिखाया जा रहा था कि कुछ विदेशी दहशतगर्दों ने पूरे शहर पर कब्जा करके डर का माहौल पैदा कर दिया है तथा उन्होंने एक कंकाल रूपी इंसान की दहशत भी फैला दी है, जिसे वह kankal tiger कहते हैं। सांसद जयशंकर ने कुछ ऐसे लोगों को बेनकाब किया था, जो इस साजिश की न सिर्फ़ फंडिंग कर रहे थे बल्कि उन्हें पनाह भी दे रहे थे। न्यूज़ चैनल एक पाकिस्तानी दहशतगर्द को इससे जोड़ रहे थे। उनका यह भी शक था कि सरकार गिराने के लिए चाइना से भी फंडिंग की जा रही है। यह लोग कितना झूठ बोलते हैं पापा। शिव कुमार के पास ही उसकी बेटी स्वाति बैठी थी। यह लोग यह नहीं बता रहे हैं कि इस शहर में भूत प्रेतों का आतंक चल रहा है। लोग ब्लैक बंग से मर रहे हैं। पुलिस वाले भी यहाँ से भाग चुके हैं। प्रशासन नाम की कोई चीज यहाँ नहीं रही है। जब यह लोग एक शहर की व्यवस्था नहीं संभाल सकते तो देश क्या संभालेंगे।
न्यूज़ चैनल का एंकर कह रहा था, ब्लैक बंग नामक बीमारी कोई महामारी नहीं है। इसका असर अब राजगढ़ में दिखाई नहीं देता। जल्दी ही राजगढ़ के सभी नागरिकों को वैक्सीन लगा दी जाएगी। इसके लिए वैक्सीन तैयार की जा चुकी है। हरामखोर, लड़की बड़बड़ाई, चुप करो तुम। यह जरूरी है कि दहशत और अफवाहों पर नियंत्रण रखा जाए। शिव कुमार बोला, राजगढ़ के लिए नए D M S S P police commissioner और पुलिस फोर्स की माकूल व्यवस्था की जा रही है। केंद्र से रिजर्व पुलिस फोर्स भी रवाना कर दी गई है। इसी सप्ताह सभी ऑफिसर अपना चार्ज संभाल लेंगे। वैसे पूरा नगर इस वक्त आर्मी के कंट्रोल में है। राजगढ़ के निवासियों से मुख्यमंत्री का अनुरोध है कि वह फिलहाल अपने घरों में ही रहे। राजगढ़ को पूरी तरह लॉकडाउन कर दिया गया है। सूचना यह भी है कि राजगढ़ में पिछले कई वर्षों से एक मुजाहिदीन संगठन काम कर रहा है। यह मुस्लिम संगठन पहले लव जिहाद भी चलाता रहा है। इन्होंने राजगढ़ में बहुत से हिंदू मंदिरों में मूर्तियां भी खंडित की है। कुछ खंडित मूर्तियों की वीडियो भी दिखाए जा रहे थे। इसके अलावा मुजाहिदीन के ट्रेनिंग कैंप भी दिखाए जा रहे थे। एक दहशतगर्द आतंकवादी जो कि नकाब में था, वह राजगढ़ के बारे में हेट स्पीच दे रहा था। उसका कहना था कि राजगढ़ दरअसल राज कंवल की रियासत है, जो हैदर अली की बेगम थी और हैदर अली ने उस रियासत का नाम राजगढ़ रख दिया था। यह रियासत नेपाल के बॉर्डर पर है। वही वर्तमान राजगढ़ है। राजगढ़ का पूरा इतिहास बताया जा रहा था कि नेपाल के रास्ते वहां दहशतगर्द आते हैं, जिन्हें चाइना का भी सपोर्ट है। उनका मकसद राजगढ़ खाली करके उसे आजाद मुल्क घोषित करना है। लगभग सभी न्यूज चैनलों पर यही चल रहा था। मैंने जयशंकर को वोट देकर बहुत बड़ी गलती कर दी थी। शिव कुमार बड़बड़ आया। स्वाति के मोबाइल फोन पर रिंगटोन आई। उसने कॉल रिसीव की और फोन पर बात करते हुए ड्राइंग रूम से बाहर आ गई। हाँ, बोल अर्जुन। यार, तुमसे मिले हुए काफी वक्त हो गया है। अर्जुन बोला, लॉकडाउन लग गया है तो यार तेरा ताला तो बंद नहीं है न, और मैंने तो साथ में ही पकड़ा हुआ है। इल्बू, न तू घर से निकल सकता न मैं निकल सकती, फिर कैसे ताला खुलेगा? तू एक काम कर, कोठी का बाहर वाले का गेट खुला रखना, मैं आ जाऊंगा। पर घर में मम्मी पापा और छोटा भाई है। तेरी कोठी में एक बाहर वाला कमरा भी तो है ना, किसी को पता नहीं चलेगा, वहीं आ जाना। किस वक्त आएगा? सवा बारह बजे। तूने न्यूज देखी? स्वाति ने पूछा। घंटा, मैं इन कुत्तों की न्यूज नहीं देखता। यह साली न्यूज की दुकान है। इन्हें हर मामले में हिंदू मुसलमान एंगल नजर आता है। भला यहाँ कौन सा मुस्लिम आतंकवादी है? सबको पता है कि जयशंकर रेपिस्ट था। उसके गले पर एक तख्ती लटका दी गई थी, जिस पर बलात्कारी लिखा था। तख्ती हटा दी सालों ने और उस पर एक पाकिस्तानी दहशतगर्द का नाम लिख दिया। अरे छोड़ो इस बात को, मैं आ रहा हूँ। फोन ऑफ हो गया।
शिव कुमार अपनी पत्नी के साथ बेडरूम में सो रहा था। आजकल उसे सोने के लिए नींद की गोली लेनी पड़ती थी। यही हाल उसकी बीवी का भी था। अलबत्ता उसका लड़का सोनू चरस के सुटे मारकर नींद की ध्यानमग्न अवस्था में चला जाता था। अचानक शिवकुमार को उसके पांव में कोई चीज चुभ रही है। भले ही कोई नींद की गोली के असर में हो, जिस्म पर कोई नुकीली चीज चुभे तो नींद खुल ही जाती है। बराबर में उसकी बीवी खर्टी ले रही थी। शिवकुमार कराहते हुए उठा। बेडरूम में मध्यम लैंप की रोशनी थी। उसकी आंख खुल गई, फिर खुली आंख चौड़ी होती चली गई। वो एक कद्दावर कुत्ता था, जो उसके बेड के पैताने बैठा था और उसने शिवकुमार की एक टांग को अपने नेनकीले नुकीले दांतों में दबाया हुआ था। शिवकुमार के मुंह से एक खौफनाक चीख निकली। उसकी आंख फटी की फटी रह गई। अभी तुम और भी कुछ देखोगे। अचानक एक खनकती आवाज सुनाई दी और शिवकुमार ने पलटकर देखा। एक कुर्सी पर kankal tiger है। अब कुत्ते ने उसे छोड़ा और उसकी बीवी बैठा हुआ था। ली, उसकी भी आंख खुल गई और वह भी बुरी तरह चीखने लगी। kankal tiger ने एक बजाय यह यह का क्या का कौन हो तुम? शिवकुमार हकलाया। विक्रम, कंकाल बोला, जिसकी एक मासूम बेटी थी, नाम था कामिनी। अचानक कमरे का दरवाजा खुला और नंग धड़ंग स्वाति लड़खड़ाते हुए कमरे के फर्श पर आकर गिरी। उसके पीछे चार लड़के और अंदर आ गए। सबसे आगे अर्जुन था और चारों लड़के इस तरह झूम रहे थे जैसे नशे में हैं। यह चारों के चारों नंगे थे। अब शिवकुमार और उसकी पत्नी एक खौफनाक मंजर देख रहे थे। चारों लड़के स्वाति पर बारी बारी टूट पड़े। स्वाति चीख रही थी, लेकिन वहां तो हर कोई चीख रहा था। लड़कों ने उसके आगे पीछे और मुंह के रास्ते भीषण उत्पात कर डाला। वह स्वाति को पटक पटक कर उसके गुप्तांगों से खेल रहे थे और यह खेल तब तक चलता रहा जब तक स्वाति की आखिरी सांस बाकी रही। शिवकुमार अपनी बेटी के साथ भयानक रेप देख रहा था। कल तक तुम्हारा जिस्म भी पिघल जाएगा और फिर तुम भी हमारे पास आ जाओगे। kankal tiger ठहाका मारकर बोला, तुम्हारे बेटे को भी एक कुत्ते ने काट खाया है। यह एक स्टोरी है जो लोग स्कूल की मासूम बच्चियों के साथ जिन्ह करते हैं, उनकी बेटियों का क्या हथ होता है। उन्हीं के घर में उन्हीं की आंखों के सामने वह मर जाती है और कोई उन्हें बचाने वाला नहीं होता। यह कहानी सदियों तक याद रहेगी। kankal tiger ने हवा में हाथ लहराया और चारों लड़के उसी तरह नशे की हालत में कमरे से बाहर निकल गए। कोठी से बाहर निकल जाने के बाद उन्हें कुछ होश आ गया और वह चौंक कर इधर उधर देखने लगे। अर्जुन, यह हम कहाँ आ गए? यह तो स्वाति का घर है। अर्जुन ने कहा, पर हम यहाँ कैसे पहुंच गए? इसी ने तो हमें फोन करके यहाँ बुलाया था। तुम लोग भूल गए क्या? एक बोला, चलो अंदर चलकर देखते हैं, कुछ गड़बड़ तो नहीं है। गेट भी खुला है। इससे पहले कि वह गेट में दाखिल होते, गेट के अंदर से चार कुत्ते नमूदार हुए और फिर वह दहशतजदा होकर सुनसान सड़क पर भाग खड़े हुए। लेकिन कहां तक भागते, कुत्ते तो उनसे भी तेज रफ्तार से भाग रहे थे।
और फिर वह सड़क पर ही लड़खड़ा कर गिर पड़े। कुत्ते उन पर टूट पड़े। उसी समय एक आर्मी जीप उनके पास आकर रुकी। जीप से कुछ शस्त्रधारी आर्मी नीचे उतरे। उन्होंने कुत्तों पर फायरिंग करनी चाहिए। वह एकदम से पोजीशन में आ गए। उसी वक्त एक जोरदार धमाका हुआ और आर्मी जीप के परखच्चे उड़ गए। उसके टुकड़े टुकड़े हवा में लहराते हुए सड़क पर गिरे। आर्मी जवानों ने पोजीशन छोड़ी, कुत्तों पर फायरिंग करने की बजाय खुद अपनी जान बचाकर भाग निकले। आधे घंटे में ही शहर में आर्मी गाड़ियों के हंटर बजने लगे। अगले दिन ब्रिगेडियर होशियार सिंह के हुक्म पर आर्मी के जवानों ने राजगढ़ छोड़ने की तैयारी शुरू कर दी। ब्रिगेडियर के हुक्म की सूचना हाई कमान तक पहुँच गई थी। फोन पर ब्रिगेडियर से इसका स्पष्टीकरण मांगा गया तो ब्रिगेडियर ने हाई कमान को मेल करते हुए लिखा, हम इंसानों से मुकाबला कर सकते हैं, प्रेतों से मुकाबला नहीं कर सकते। मैं नहीं चाहता कि हमारे जवान मरकर के कंकाल में तब्दील हो जाए। मैं हाई कमान से निवेदन करूँगा कि वह राजगढ़ में शासन चलाने का विचार स्थगित कर दें। यह शहर अब भूत प्रेतों की राजधानी बन चुका है। यदि इसे हाई कमान के आदेशों का उल्लंघन समझा जाता है तो बेशक मेरा कोर्ट मार्शल कर दिया जाए। जो भी सजा मिलेगी वह स्वीकार्य है। ब्रिगेडियर के मेल ने हड़कंप मचा दिया। अगले ही दिन पूरी आर्मी की यह यूनिट वापसी के लिए रवाना हो गई। हर सड़क, हर होटल, मॉल सब जगह वीराना पसर गया था। कोई भी चोर डाकू यहाँ आकर खुलेआम लूट कर सकता था। वहाँ कोई रोकने वाला नहीं था। न शासन था, न प्रशासन, न पुलिस थी, न आर्मी। हर इमारत खामोश खड़ी किसी तूफान का इंतजार कर रही थी। राजगढ़ सारी दुनिया की नजरों में आ चुका था। बड़े बड़े महकमे उस शहर पर निगाह गड़ाए हुए थे। इसके बारे में खौफनाक कहानियां सुनी जाती थीं। kankal tiger के बारे में बेताल कहानियां जैसे अनगिनत किस्से गढ़ दिए गए। उसकी काल्पनिक कहानियां छपने लगी थी। बेरोजगार पत्रकारों और किस्से कहानियां लिखने वालों को रोजगार मिल गया। एक पत्रकार ने तो यहाँ तक दावा किया कि वह kankal tiger से मिल चुका है। उसकी तस्वीर भी छापी गई थी। सोशल मीडिया पर kankal tiger का परचम लहरा रहा था। और फिर एक दिन तीन बोगियों की ट्रेन राजगढ़ की तरफ बढ़ रही थी। प्रत्येक बोगी में दस दस कमांडो अपने पूरे शस्त्रागार के साथ मौजूद थे। इससे पहले राजगढ़ के लिए ट्रेनों की आवाजाही बंद कर दी गई थी। कमांडोज की इस कंपनी का नेतृत्व निरंजन काला कर रहा था। वह इस वक्त ट्रेन के उस स्पेशल कंपार्टमेंट में था जो गार्ड और रेलवे अधिकारियों के लिए काम आता था। यह कंपार्टमेंट सभी आधुनिक सुख सुविधाओं से लैस था। निरंजन काला के साथ एक गार्ड और रेलवे पुलिस के दो हथियारबंद जवान मौजूद थे। इस कंपार्टमेंट के आगे इंजन था, जिसमें ट्रेन ड्राइवर और उसके दो जूनियर मौजूद थे और रेलवे की सुनसान पटरियां को देख रहे थे। ट्रेन की रफ्तार खासी तेज थी। अचानक ड्राइवर चौंका। सामने हरी धुंध फैली हुई थी और पटरियां धुंध में गायब हो गई थी। उसने गाड़ी का हॉर्न बजाते हुए उसकी हेडलाइट ऑन कर दी। हालाँकि अभी रात नहीं हुई थी, लेकिन धुंध इतनी गहरी थी कि आगे कुछ नजर नहीं आता था।
ट्रेन ने जैसे ही धुंध में एंट्री ली, वह किसी अदृश्य दीवार से टकरा गई। एक जोरदार धमाका हुआ और ट्रेन तीनों बोगियों के साथ उलट गई। यह एक भीषण दुर्घटना थी। कमांडोज बोगियों के अंदर ही फंसकर रह गए थे। उनमें से अधिकांश तो चोटिल हो गए थे। इंजन रूम वाला स्टाफ तो इंजन के नीचे ही कुचल गया था। कुछ कमांडोज उल्टी हो चुकी बोगियों से बाहर निकल आए। वह जख्मी थे, लेकिन वह अपने जख्मों की फिक्र किए बिना अपने साथियों को सुरक्षित निकालने के लिए कोशिश करने लगे। निरंजन काला भी घायल हो गया था। उसका हाथ कलाई से टूट गया था और उसे बेहद पीड़ा महसूस हो रही थी। अपनी पीड़ा को सहन करते हुए वह किसी तरह इमरजेंसी विंडो से बाहर निकल आया। गार्ड और सिपाही चोट खाकर बेहोश हो गए गए थे। अभी वह संभल भी नहीं पाया था कि पास की झाड़ियां हिली और एक कद्दावर कुत्ते ने निरंजन पर छलांग लगा दी। कुत्ते ने उसके गिरते ही उसे झाड़ियों में खींच लिया। उसके तुरंत बाद ही कुछ और कुत्ते झाड़ियों से निकल आए और जो कमांडो बोगी से निकल आए थे उन पर टूट पड़े। यह सब पहले से ही घायल हो चुके थे, फिर भी कुत्ते से गुत्थम गुत्था हो गए। लेकिन कुत्तों ने उनकी नरखरे उधेड़ डाले। रात का अंधेरा फैलने लगा था और कोई उनका मददगार नहीं था। कोई उन्हें बचाने वाला नहीं था। कोई यह बताने वाला नहीं था कि ट्रेन किस चीज से टकराई थी। धुंध ने पूरी ट्रेन को अपनी लपेट में ले लिया था। एक जगह से ट्रेन की पटरियां भी गायब हो गई थीं। अगले दिन एक हेलीकॉप्टर उस क्षेत्र का परीक्षण कर रहा था। पायलट जो सूचना दे रहा था वह हैरतअंगेज थी। सर, यहाँ कोई शहर नजर नहीं आ रहा है और न कोई रेलवे स्टेशन। सिर्फ ट्रेन उल्टी पड़ी है। हनुमान अखाड़े में जहां राजगढ़ का सालाना दंगल हुआ करता था और जिसके चैंपियन दो इंसान माने जाते थे, जो कुश्ती के अखाड़े में कभी एक दूसरे से पराजित नहीं हुए, आज वह दोनों उसी अखाड़े में आमने सामने खड़े थे। कोई दर्शक नहीं था। रात का वक्त था। रात चांदनी थी और राजगढ़ के इस स्टेडियम में बल्ब की हल्की रोशनी थी। क्यों रे मेरे पुराने दुश्मन यार विक्रम ठाकुर, क्या तू मुझसे फाइनल मुकाबला करने आया है? जयंत दास ने kankal tiger से सवाल किया। नहीं, मैं अपनी पराजय कबूल करता हूँ। विक्रम अखाड़े में घुटनों के बल झुक गया। तू तो दुनिया में मैं तीसरे विश्व युद्ध की तैयारी कर रहा था ना? तूने अपने काले जादू से मेरी बेटी की रूह रूह अपनी बेटी के शरीर में डाल दी और अपनी बेटी की रूह मेरी बेटी के शरीर में डाल दी। मैंने तो तुझे इस गुनाह की सजा देकर मुआफ कर दिया था। तेरी बेटी का शरीर मर चुका है और मेरी बेटी आज भी अपने रूह के साथ ही जिंदा है। मैं जानता हूँ जयंत, अब तू किस लिए मेरे पास आया है? तू तो काली देवी के सबसे पौराणिक मंदिर में शरणागत हो गया था, जहां से तुझे अपरंपार शक्तियां मिल गईं और तूने पूरे राजगढ़ को अपने तिलिस्म से गुम कर दिया है, ताकि दुनिया जान सके कि तू वहां क्या गुल खिला रहा है। तेरे साथ बहुत से कंकाल प्रेत भी हैं, शैतानी कुत्ते हैं, जिन्होंने पूरे नगर में तबाही मचाई है।
पर मेरा उद्देश्य पाक है। मैं संसार की मानवता को उन शक्तियों से बचाना चाहता हूँ, जिन्होंने जैविक हथियारों के हमले शुरू कर दिए हैं। वे शक्तियाँ विश्व पर अपना वर्चस्व कायम करने के लिए हर तरफ़ तबाही मचा रही हैं। मैं इन महाशक्तियों को कुचलकर मानव सभ्यता के रक्षा के लिए खड़ा हुआ हूँ। मैंने कुछ वैज्ञानिक रूहों की मदद से अपनी कायनात खड़ी कर दी है। इसके लिए मुझे एक नगर को खाली करना पड़ा। दोस्त, मैं बेशक काले जादू की सहायता से गंदे काम करता रहा, परंतु अब मेरा उद्देश्य बिल्कुल पाक साफ़ है। मैं जानता हूँ कि राजगढ़ विश्व की धुरी है। किसी जमाने में यह शहर काली देवी का पवित्र शहर हुआ करता था। किंतु स्वार्थ और दौलत कमाने की हवस ने इसकी पवित्रता नष्ट कर दी थी। पुजारियों को चुन चुनकर कत्ल कर दिया गया और नए जमाने का नया शहर आबाद कर दिया गया। उन्हीं पुजारियों की रूह मेरे मिशन में साथ जुड़ गई और अब मैं यह जंग अंजाम तक पहुंचाना चाहता हूँ। मैं चाहता हूँ कि दुनिया में नई व्यवस्था कायम हो। सतयुग जैसा युग हो, राम राज जैसा राज हो। लोग अभी भी हमें तहस नहस करने की कोशिश करेंगे। हो सकता है, उस पवित्र नगर पर बमबारी की जाए। पहली बात तो यह है कि तुम अपने ही देश की भ्रष्ट व्यवस्था से लड़ोगे तो जब उन लोगों को पता चलेगा कि जादू की काट जादू से हो सकती है तो वह हम जैसे लोगों की मदद से तुम्हारा चक्रव्यूह तहस नहस कर देंगे। उसके बाद विश्व की महान शक्तियाँ हैं। उनके पास भी तुमसे मुकाबला करने के संसाधन मौजूद हैं। इसीलिए तो तुम्हारी शरण में आया हूँ। मैंने तुम्हें जो सजा दी थी, उसके अनुसार तुम्हारा शरीर कंकाल रूप में सदियों तक जीवित रहेगा और तुम अपना शरीर पाने के लिए भटकते रहोगे। नहीं है। मेरा कंकाल नष्ट हो जाए उसकी भी फ़िक्र नहीं है। मुझे अपने शरीर की चिंता पर मैं संसार में मानव सभ्यता को बचाने के लिए लड़ता रहूँगा और इसके लिए मुझे तुम्हारा साथ चाहिए। खड़े हो जाओ, जयंत ने कहा। पहले वादा करो कि मेरा साथ दोगे। ठीक है, मैं साथ दूँगा। विक्रम खड़ा हो गया। लेकिन मैंने अगर तुम्हारा साथ दिया तो मुझ पर भी मुसीबतों का पहाड़ टूट पड़ेगा। मैं तुम्हें कभी सामने नहीं आने दूँगा। तो सुनो, जिस देवी के प्रताप से तुमने यह सब कर डाला, वह शक्ति संपूर्ण नहीं है। शक्ति अर्जित करने के लिए तुम वितल लोक की यात्रा कर सकते हो। वितल लोक में यदि तुम्हारी सचमुच मौत हो गई तो फिर तुम सिवाय राख के कुछ नहीं रहोगे। जैसे ही तुम वितल लोक में प्रवेश करोगे, तुम्हारा कंकाल रूपी शरीर हाड़ मांस का शरीर बन जाएगा और तुम्हें इस हाड़ मांस के शरीर को मरने नहीं देना है। वितल लोक में कालका का एक साक्षात रूप है, जहाँ उसकी पूजा होती है। वह दुनिया भी हमारी तरह की एक दुनिया है, जो सागर से घिरी हुई है। यदि तुम वहाँ से कालका का साथ प्राप्त कर लोगे तो तुम अमर हो जाओगे और विश्व में कोई जादूगर तुम्हारा मुकाबला नहीं कर पाएगा। जब तुम वितल लोक से वापस आओगे तो फिर से कंकाल रूप में आ जाओगे, पर यह कंकाल अजय होगा और अमर होगा। वितल लोक कहाँ है? जिस तिलिस्मी नगर में तुम्हारा अड्डा है, जो पहाड़ों के गर्भ में लाल बादशाह का बनाया एक तिलिस्मी नगर है, वहीं से तुम्हें वितल लोक का रास्ता मिल जाएगा। इस पृथ्वी के अंदर में कई परतें हैं, जिसे हम पाताल लोक कहते हैं और पाताल का सबसे अंतिम लोक वितल लोक है। वहाँ का जनजीवन भी हम इंसानों की तरह है, लेकिन वहाँ इस धरती की तरह विकसित सभ्यता नहीं है। वहाँ अब भी जंगली आदिवासी रहते हैं और वह सब जादूगर हैं। तुम वहाँ एक सामान्य इंसान के रूप में ही जा सकोगे। मारे गए तो फिर तुम्हारा खेल खत्म। कालका का सहयोग पाकर वापस आ गए तो फिर तुम्हें पराजित करने वाला कोई नहीं होगा। परंतु वितल लोक जाने का रास्ता कहाँ है? देखो विक्रम, यह तुम बहुत बड़ा खतरा मोल ले रहे हो। मेरी मानो तो तीसरे महायुद्ध की जंग का ऐलान करने के इरादे को तर्क कर दो। जितने भी इंसानों को तुमने कैद दिया है, उन्हें आजाद कर दो। राजगढ़ को फिर से विकास की राह पर चलने दो और मंदिर में एक पुजारी बनकर अपना शेष जीवन समाप्त कर दो। तुम्हें मुक्ति मिल जाएगी और मोक्ष की यात्रा पर चले जाओगे। अब लौटना मुमकिन नहीं है दोस्त। अब मैं बहुत आगे बढ़ चुका हूँ। तुम्हें याद होगा, जब मैं कंकाल बन गया था तो सारी बस्ती के लोग मुझे जलाने पर आमादा थे। किसी ने मुझसे नहीं पूछा कि मेरे साथ क्या हुआ। उस दुख की घड़ी में किसी का मुझे सहयोग नहीं मिला। तंत्र मंत्र से मैंने न जाने कितनों का इलाज किया था, कितनों को भूत और ऊपरी बला से मुक्त किया था, पर मुझे अपनी जान बचाकर राजगढ़ से भागना पड़ा। तब मेरी समझ में आया कि आज के दौर में मानव की मानवता समाप्त हो गई। अब नए मानवता का जन्म होगा। मैं मानव रूपी शैतानों का दुनिया से खात्मा कर दूंगा। अगर यह तुम्हारा अटल फैसला है तो सुनो, जिस मंदिर और पुजारियों के तिलिस्मी नगर में तुमने अपना ठिकाना बनाया है, वहां एक झील भी है जिसे पवित्र काल का झील कहते हैं। उसी झील की तलहटी में एक सतरंगी किश्ती को धरातल से बांधकर रखा गया है। झील में गोता लगाओगे तो वह किश्ती तुम्हें दिखाई देगी। उसे खोलकर सतह पर ले आना। पूरे ब्रह्मांड में सात अंक का बहुत बड़ा महत्व है। हमारे शरीर में भी सात चक्रों में सातों लोग बसे हैं। किश्ती में जब सात लोग सवार होंगे वह तभी संचालित होगी। उसके संचालन में तुम्हें कुछ नहीं करना है। वह तुम्हें सातवें सागर में ले जाएगी। वही वितल लोक का सागर है। अगर तुम सात कंकालों को भी ले जाओगे तो वह भी शरीर प्राप्त कर लेंगे। तुम चाहो तो जीवित इंसानों को भी ले जा सकते हो, पर तुम्हें मिलाकर उनकी संख्या सात होनी चाहिए। उसके बाद जो होगा तुम्हें उसका मुकाबला खुद करना है। वहां जो भी मारा जाएगा उसकी रूह हमेशा वितल लोक में रहेगी और वहां पहले से भी ऐसी बहुत सी रूहें हैं जो वितल लोक गए और मारे गए। वहां के जादूगर उन रूहों से गुलामी करवाते हैं। इसे मेरे ज्ञान का भंडार समझो। बस मैं इतना ही बता सकता हूँ। तुम्हें वहां कोई हथियार नहीं ले जाना है। विक्रम ने दोनों हाथ जोड़कर जयंत को प्रणाम किया। अलविदा दोस्त, अब हम कभी नहीं मिलेंगे, जयंत ने कहा और तेज तेज कदम उठाता स्टेडियम से बाहर निकल गया।